Okay, let's see. YouTube पे आप लोग जल्दी से कंफर्म कर देना यूट्यूब पे अभी लाइव आ चुके हैं या नहीं। I want to see. Started streaming as well and I wish to see whether we are live on YouTube as well. Come on, फटाफट बता देना भाई लोग। मैं अपना एक पीपीटी भी ओपन करके रखता हूं। हेलो हेलो हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल भाई बहनों, दिव्य सज्जनों, क्या मेरी आवाज आप लोगों तक आ रही है? Come on, make some noise. How the जोश? ओहो, आया रे भाई, आया आया आया। जोशी का आवाज आया कि नहीं आया बिड़ू भाई? जोशी का आवाज आते रहना चाहिए ना। तो नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। आज आप लोगों का स्वागत है एक नए प्लेटफॉर्म पे आग लगाने के लिए जोशी आ गया है आपके साथ पढ़ने और पढ़ाने CA intermediate corporate and other laws for May 24 onwards attempt, और ये लेटेस्ट अमेंडेड न्यू कोर्स के हिसाब से सब कुछ हम कवर करने वाले हैं। I know इस दिन का आपको बेसब्री से इंतजार था और आ, है ना, पहले एक बार मैं एक्नॉलेज कर लूं कौन कौन लोग देख रहे हैं ना। सीबी है, देव है, रवि है, इशिका है, अग, अग्रवाल है, हर्षिका है, छोटा भीम, भाई छोटा सीए लगा रहे हो फिर छोटा भीम क्यों कर रहे हो भाई? ओके, अजीत, अमन, क्रिश, जतिन एंड ईशान, भाव्या, मुस्कान, ऋषि, जानवी, आर्यन, क्या हाल है भाई लोग? Come on, make some noise भाई, मेक सम नॉइज। जोशी के क्लास में जोश की कमी नहीं मानता बिड़ू। कम ऑन, लाइक ठोको, लाइक। अरे कम से कम 50 लाइक से तो स्टार्ट करूं, चलो ठोको फटाफट। हाँ जी, मैं तो आपको 100 बोलने वाला था, मैं 50 में ऐसी सोचा चलो आप मेरे दोस्त हो इसलिए इस बार ही 50 में एडजस्ट कर लिया है। यस, हाय मुस्कान, हेलो, कैसा लग रहा? अच्छा, हमारे प्लेटफॉर्म पे भी कुछ लोग जुड़े हुए हैं, मैं उनसे भी हाई हेलो कर लेता हूं। भाई लोग कहाँ है? हाँ, ये नोटिफिकेशन साउंड ऑफ करना था, वही मैं देख रहा था चैट में। हेलो, यहां पर भी आए मुस्कान, सतीश, प्रिया, यस आप लोग हैं, बहुत बहुत स्वागत है आपका। और कौन कौन है भाई? आर्यन, क्या हाल है? मैं दोनों जगह हूँ भाई, इतनी जगह पे कैसे रह लेते हो भाई? इतने दोनों, मतलब क्या, क्या करेगा भाई, डबल नॉलेज ले लेगा क्या, मतलब क्या कर रहा है? नहीं भाई ठीक है, आपको दोनों चीजें कर मिल रही है, अच्छी बात है। तो दोस्तों आप लोग मुझे जानते होंगे, एक नए रूप नए अवतार में मैं आपके सामने आ गया हूं। मेरा नाम है सी Adarsh Joshi और आप लोग मुझे ऑलरेडी जानते हैं बिकॉज हम लोगों ने फाउंडेशन का जर्नी भी साथ में किया है। कुछ नए लोग हो सकता है इस जर्नी में हमसे जुड़े हो, तो उनका भी मैं तहे दिल से बहुत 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 स्वागत करता हूं। आप लोगों को जानते ही हो, आप लोगों ने मुझे आदर्श की जगह आगदर्श नाम दे दिया है, आगदर्श, क्योंकि मैं इतना आग लगाता हूं कि आप लोगों ने मेरे नाम में ही आग लगा दी कि भाई आगदर्श सर है। सो, I teach CA foundation business laws, I also teach CA intermediate corporate and other laws. वैसे मैं EIS भी पढ़ाता हूं, बट अब वो सब्जेक्ट ICAI ने रिमूव कर दिया फ्रॉम योर syllabus. खुश तो बहुत होंगे तुम, डोंट वरी। तो अब मैं वो सब्जेक्ट ऑफ कोर्स कोई सीन नहीं है, बट तो मैं अभी फुल ऑन कॉन्सेंट्रेट कर रहा हूं only and only on law, start to end. And आप लोगों को पता है मैं कितने प्रैक्टिकल अप्रोच से करता हूं, उसी प्रैक्टिकल अप्रोच के साथ ये क्लास होने वाली है। चलिए सर, आ, कल हम लोगों ने इंडक्शन में कुछ चीजें कवर की थी, वो मैं फटाफट फटाफट यहाँ पर कवर करूंगा। और उसके बाद क्योंकि बहुत सारे लोग इंडक्शन में ज्वाइन नहीं कर पाए होंगे, कुछ ना कुछ लफड़े हो गए होंगे, है कि नहीं? लफड़े होते रहते ना क्रिश, वेलोरेंट, अरे कम खेल भाई, तेरे नाम में वेलोरेंट है भाई, खून में निकलेगा इतना, ऐसा खून में गेम्स मत भरो भाई, इतना गेम्स मत भरो लाइफ में। हाँ जी हाँ, तो आज हम लोग बात करेंगे न्यू स्कीम ऑफ एजुकेशन के बारे में, जिसमें एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, पूरे के पूरे छह सब्जेक्ट्स आपको है, पर वैसे कम है, पहले आठ हुआ करते थे, ठीक है, यू गाइस आर लकी। तो आपके पास है advance accounting, corporate and other laws, जिसकी क्लास अभी अभी आपने स्टार्ट की है, टैक्सेशन है जिसके दो पार्ट है, IT as well as GST, और कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग है, ऑडिटिंग एंड एथिक्स है, and financial management and strategic management. इतने सारे कोर्सेज, इतने सारे सब्जेक्ट्स है। और डरना मत, Ekagrata CA में हर सब्जेक्ट के लिए एक से एक धुरंधर teachers, amazing and fabulous teachers इस प्लेटफॉर्म पे आपके लिए पढ़ा रहे हैं। तो भाई जोश और होश दोनों में रह के हम पढ़ने वाले हैं। And Swati ma'am is also live. Ma'am thank you so much for joining and gracing us with your presence. आपके ब्लेसिंग्स के साथ इस क्लास का शुरुआत हो गया, अब और क्या लाइफ में चाहिए। Thank you so much, thank you so much for coming. तो मैम यहाँ पर है, भाई लोग जल्दी से हाई हेलो कर दो, बिकॉज मैम के साथ भी आप लोगों ने फाउंडेशन की जर्नी की है, और अभी आप अपकमिंग स्टूडेंट्स जो आएंगे उनको भी आप मेरे और मैम के बारे में, हम पूरे एजुकेटर्स के बारे में बताने वाले हैं। तो हाई हेलो जल्दी से कर देना भाई लोग। चलिए, तो sir corporate and other laws, thank you so much ma'am, thank you so much, thank you so much, needed your blessings, thank you so much. आज कॉर्पोरेट एंड अदर लॉज की थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं कि क्या चेंज हुआ है। तो देखो बेटा, मैं आपको पहले भी एक्चुअली ये चीज बता चुका हूं कि in total there are 470 sections in law, ठीक है, कंपनीज एक्ट की अगर मैं बात करूं, मैं आपको बताया था कि पहले इंस्टीट्यूट ने क्या किया था, ये जो 470 सेक्शन है इनको तीन भागों में डिवाइड कर लिया था। उन्होंने कहा पहले हम कुछ CA Foundation में डाल देंगे, बचा हुआ कुछ सीए इंटर में डाल देंगे, और बचा हुआ कुछ और सीए फाइनल में डाल देंगे, है ना, और खत्म कर देंगे, मतलब बांट बांट के। बट वो इक्वल जैसा नहीं बांटा गया था, ऑफकोर्स अच्छा हुआ नहीं बांटा, वरना फाउंडेशन में आप परेशान हो जाते। तो फाउंडेशन में एज सच मैं आपको सीरीज ऑफ सेक्शंस तो नहीं बता सकता, बट या बेस अगर आप बात करेंगे तो बेस बहुत अच्छा और तगड़ा क्रिएट किया गया था। फाउंडेशन में आप लोगों ने बेसिक्स पढ़े, कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस भी हम लोगों ने इनडायरेक्टली डायरेक्टली पढ़ी, हम लोगों ने फीचर्स ऑफ कंपनी देखे। बेटा याद है कि नहीं? ओ भाई देखो, पहली बात इंटर में आ गए तो फाउंडेशन का हार्ड डिस्क स्वाइप करके नहीं आने का था, ठीक है।
<laughs> नहीं, कितने लोग इधर फाउंडेशन का हार्ड डिस्क स्वाइप करके आए कि भाई खत्म, पास हो गया है मैं, अब मैं फाउंडेशन का कुछ नहीं सोचेगा। ऐसा मत करो दोस्त, उसका रीजन है फाउंडेशन की स्टडीज आपको इंटर में बहुत काम आने वाली है। कहां कहां काम आने वाली है आज मैं आपको बताऊंगा। फीचर्स के बाद हमने कॉर्पोरेट विल थियोरी पढ़ा, आपका फेवरेट सलमोन भाई, और सलमोन भाई के केस के बाद हम लोगों ने देखा लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट विल, उसके पांच अलग अलग केसेस। फिर हमने टाइप्स ऑफ कंपनीज देखा, कितने टाइप के sir, private, public, one person, section eight, small company, foreign company, dormant company, government company, मतलब I don't like, मेरे तो दिमाग में भी नहीं आते इतने सारे टाइप के कंपनीज, पीएफआई, निधि कंपनी एंड what not. हम लोगों ने बहुत सारे टाइप्स के कंपनीज पढ़े। अब हमने होल्डिंग, सब्सिडरी, एसोसिएट्स, इस तरह से भी कंपनीज पढ़ लिए होल्डिंग रिलेशंस के हिसाब से। उसके बाद हमने शेयर क्या होता है, शेयर कैपिटल क्या होता है, टाइप्स ऑफ कैपिटल क्या होता है, डॉक्ट्रिन ऑफ इंडोर मैनेजमेंट याद आ रहा है क्या बेटू ये लोग? हाँ जी मैं अच्छा हूँ बेटा, नहीं मैं, आप कैसे हो? हाँ जी कंट्रोल जेड करके आए हो, बहुत अच्छे ऋषि, बहुत अच्छे बेटा। अब एक काम करना, वापस जाना फाउंडेशन के नॉलेज में, कंट्रोल ए कंट्रोल सी करना और इंटर में आके कंट्रोल we कर देना, बिकॉज उसकी जरूरत लगने वाली है सर। उसके बाद हमने डॉक्ट्रिन ऑफ अल्ट्रा वायर्स पढ़ा, डॉक्ट्रिन ऑफ कंस्ट्रक्टिव नोटिस पढ़ा और डॉक्ट्रिन ऑफ इंडोर मैनेजमेंट भी पढ़ा और उसके कुछ तीन एक्सेप्शंस देखे। ये हम लोगों ने फाउंडेशन में कवर किया। लेकिन मैं आपको पर से सेक्शन नहीं कह सकता कि भाई ये सेक्शन से ये सेक्शन तक पढ़ाया गया। There is a mix of a lot of sections that were referred back there in CA foundation. Then we came to CA intermediate. मतलब welcome all of you to CA intermediate. आज CA intermediate में भाई ईमानदारी से सुन रहे हो क्या तुम लोग? सुन रहा है ना तुम, कह रहा हूं मैं? हाँ, दस लोग जुड़ गए भाई साहब, क्या बात है, क्या बात है। नमस्कार देव, आर्यन, सतीश, हेलो या हाय प्रिया, कैसे हो बेटा? बहुत अच्छे, बहुत अच्छे यार। ये हेलो मुस्कान, ये है भाई सच्चे चैंपियन जिन्होंने डे वन से बोला कि सर कुछ भी करेंगे लेकिन आपकी क्लास मिस नहीं करेंगे, आप ही के प्लेटफॉर्म पे आगे आगे पढ़ेंगे और आप लोगों को बेनिफिट भी होगा। मैं बहुत सारे पोल्स इस प्लेटफॉर्म पे कंडक्ट करने वाला हूँ। रेज हैंड फीचर हम आज यूज करेंगे, आप लोगों से वार्तालाप भी होगी। So of course you will get benefit of joining early. चलिए बाकी लोगों से मैं बात करता हूं। CA intermediate की बात अगर मैं करूं तो भाई सेक्शन नंबर, मैं पहले की बात कर रहा हूं, अभी की नहीं कह रहा हूं, नहीं तो कहोगे सर आप गलत पढ़ा रहे हो। पहले की अगर मैं बात करूं तो सेक्शन नंबर वन से लेके 148 तक आपके सीए इंटर के जर्नी में दिया हुआ था, और 149 से जहां से डायरेक्टर्स की कहानी शुरू होती है वो पूरे सेक्शंस सीए फाइनल में हुआ करते थे। 149 से 470, मतलब बचा कुचा सब कुछ उन्होंने सीए फाइनल में डाल रखा था। बहुत ज्यादा चेंजेस नहीं हुए, बट यहां से कुछ सीरीज ऑफ सेक्शंस इंटरमीडिएट में आ चुके हैं। और वो कौन से सीरीज ऑफ सेक्शन है तो वो आपको ये दिखेंगे chapter number 11, companies incorporated outside India. क्या मैं इनको फॉरेन कंपनी बोल सकता हूं? जल्दी बोलो, क्या मैं इनको फॉरेन कंपनी बोल सकता हूं? यस और नो बिड़ू? अरे इधर सब करेंगे, ये अपुन का घर है, ये अपुन का है। कोई मैं ब्लू पहनू, मैं व्हाइट पहनू, मैं ग्रीन छोड़ के सब पहन सकता हूं। क्यों? क्योंकि अगर मैं ग्रीन शर्ट पहन लूंगा तो तुम्हें सिर्फ मेरी गर्दन लटकती दिखेगी और तुमको लगेगा तुम टीचर से नहीं किसी भूत से पढ़ने आए हो। तो ग्रीन कलर छोड़ के प्रैक्टिकली हम कोई भी कलर पहनेंगे, आग लगाएंगे। और वैसे डोंट वरी, कुछ अमेजिंग चीजें आगे आने वाले सेशंस में आपको दिखेगी। बहुत सारी चीजों पे काम चल रहा है और हो सकता है इसमें आपको कुछ यू नो यूनिक चीजें भी दिख जाए हर एजुकेटर को करते हुए आप देखने वाले हो। So stay tuned in this journey guys, we all are you know taking a step at a time. चलिए तो आप लोगों को बता देता हूं, ये जो कंपनीज इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया है, इसे आप फॉरेन कंपनी नहीं कहेंगे। सर क्यों नहीं कहेंगे? बिकॉज फॉरेन कंपनी के डेफिनेशन में अगर आपको याद होगा तो मैंने बताया था it's a company incorporated outside India. Sir वही तो है ना, having a place of business in India and conducting business activity in India. अरे भैया, अगर कोई जॉन जॉनी जनार्दन ने <laughs> अगर यूएसए में एक कंपनी ओपन करी है, जिस कंपनी का ना इंडिया से ना इंडियन से कोई लेना देना या वास्ता है, तो आप उसे थोड़ी ना फॉरेन कंपनी कहते हो। आप तो केवल उन्हें फॉरेन कंपनी कहते हो जो बने भले ही बाहर है, बट इंडिया में आके अपना कोई प्लेस ऑफ बिजनेस बनाते हैं या यहां पर आके कुछ बिजनेस एक्टिविटी करते हैं, correct? And therefore we cannot say that company incorporated outside India and foreign company is the same concept. No, foreign company is definitely a company incorporated outside India, but it has to fulfill other requirements like having a place of business in India or conducting business activity in India. Sir ये छोटी-छोटी मगर मोटी बातें इंटरमीडिएट में पकड़ी जाती है और इसके ऊपर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इंटरमीडिएट क्या, अब तो फाउंडेशन में भी आप लोगों ने देखा होगा माइक लिमिटेड का केस आप में से कुछ लोगों के प्रैक्टिस में आया भी होगा। दो बार बैक टू बैक वो क्वेश्चन पूछा गया, घुमा फिरा के पूछा गया ताकि जो रट्टू तोते हैं वो सब फेल हो जाए और जो कंसेप्ट से पढ़ के आया है बस वही बच्चा उसका आंसर दे सके। सर यहां पर हम कंसेप्ट की बात करेंगे। एक और बात जान लेना, यहां से एक ये चैप्टर ऐड हुआ है, ठीक है, जो पुराने syllabus में नहीं था। अब एक चीज आप सब लोग जानते हो, अगर आपने मुझसे फाउंडेशन में पढ़ा है, बोलो भाई। सर आपका ना बहुत ईगो हर्ट हो जाता था जब भी कोई एलएलपी की बात करता था, आपकी आंखें नम हो जाती, आपको ना रोना आ जाता था। बेटा बताओ क्यों? क्योंकि सर आपको लगता था कि एलएलपी को जितनी इज्जत मिलनी चाहिए मिलती नहीं है।
कहीं एलएलपी भी मेरी तरह अंडररेटेड तो नहीं है? ओहो क्या बात है सर, खेल खेल में सब बोल दे रहे हो आप, सा-, सब बोलोगे आप। नहीं नहीं, अरे बता रहा हूँ, कुछ लोग होते हैं मेरे साथ टैलेंटेड बट अंडररेटेड। तो हमें बहुत दुख होता था मुझे जब मैं देखता था कि एलएलपी 5 मार्क का है, ना टीचर्स उसको इज्जत दे रहे हैं ना स्टूडेंट। मैं बच्चे से पूछता हूँ भैया एलएलपी हो गया? सर एलएलपी 5 मार्क वाला वो वो अरे सर तो ऑप्शन में छोड़ देंगे हम। अच्छा जी, ऑप्शन में छोड़ दोगे, अच्छा ठीक है। यही बात Institute of Chartered Accountants of India के भी समझ में आ गई। अब मैं आपको एक बात समझाता हूं। अब आप अगर रियल प्रैक्टिस करने जाएंगे, आप जब रियल प्रैक्टिस करने जाएंगे आपको समझ में आएगा, जब आपके सामने क्लाइंट बैठा होगा ना, वो आपको ये नहीं बोलेगा मुझे कंपनी बनाना है, पार्टनरशिप बनाना है, एलएलपी बनाना है। वो आपके सामने आएगा मुझे काम करना है, मुझे ये पर्टिकुलर बिजनेस स्टार्ट करना है, अब आप बताइए how should I go about and do it. And we are the ones who will convince that particular person to either open a sole proprietorship or a partnership or an LLP or a company. If it is a company, then whether private company or directly a public company. मैं, मैं बता रहा हूं मैं आपको whether, uh, you know what sort of a organization or you know business vehicle he should open, we are the ones who guide them. And therefore we should know exactly what are the benefits as well as a little bit of disadvantages in every type of organization. और जब मैं आपको एलएलपी के बेनिफिट्स बताता हूं, मैं बेनिफिट्स बताते नहीं थकता। और जब मैं एलएलपी के डिसएडवांटेजेस के बारे में सोचता हूं, मेरा दिमाग पूरी तरह से घूम जाता है कि भैया इस एलएलपी की डिसएडवांटेज है भी या नहीं। और इतना जबरदस्त होने के बावजूद मैं देख रहा हूं कि इंस्टीट्यूट ने syllabus में इसको इंपॉर्टेंस दे नहीं रखा है। 5 मार्क का है, कोई बच्चे पढ़ते नहीं है, कुछ नहीं। तो फाइनली इंस्टीट्यूट को भी ये चीज समझ में आ गई और उन्होंने क्या कर दिया, अब कॉर्पोरेट लॉ के अंदर ही यहां पर आप देखेंगे LLP act has been added into the syllabus. Now why I was saving saying कि आप लोग मतलब लकी हो, मैं जरा आपको बताता हूं। सर आपका और अभी जो बच्चे दिसंबर 23 फाउंडेशन के लिए पढ़ रहे हैं, यानी जो बच्चे जून में पास हो गए 23, जो कि आप लोगों को कंग्रेचुलेशंस, और वो बच्चे जो बोलो जल्दी फाउंडेशन अभी नवंबर दिसंबर के लिए पढ़ रहे हैं, ठीक है, आप ये दो ही बैच हो जो सुपर लकी बैच है जिसने इंटर का एक चैप्टर ऑलमोस्ट 70-80% चैप्टर फाउंडेशन में ही पढ़ के खत्म कर लिया, प्रोवाइडेड आपने 5 मार्क का सोच के उसको ऑप्शन में डाल, ना डाला हो, ठीक है, क्योंकि ये जो एलएलपी एक्ट का आपको यहां पर दिख रहा है चैप्टर, ये पूरा फाउंडेशन से उठाया गया है और इसके अंदर कुछ सेक्शंस, कुछ प्रोविजंस और कुछ रूल्स थोड़े से एडवांस ऐड कर दिए गए, बाकी कुछ नहीं। मतलब अगर आप एलएलपी पढ़ेंगे आपको 80% ऐसा लगेगा कि यार ये सब आता है मुझे, एंड एक चैप्टर का टेंशन आपका खत्म हो गया।
और भी दो बड़े बड़े टेंशन आपके खत्म हो गए। सर बताइए कौन से? बेटा यहां पर ना एक खतरनाक एक्ट हुआ करता था, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट, ठीक है। वैसे तो बड़ा इजी था, मजेदार था, उसके अंदर हम इंडेमनिटी, गारंटी, बेलमेंट, प्लेज और एजेंसी के बारे में पढ़ते थे। वो आपके syllabus से उठाकर फाउंडेशन के syllabus में डाल दिया गया। यहाँ पे एक जेन्युइनली खतरनाक चैप्टर हुआ करता था जिस बड़े बड़ों की पसीने निकाल देता है, और वो है बोलो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट 1881। वो भी यहां से निकालकर फाउंडेशन में डाल दिया गया। अब आप वो लकी स्टूडेंट्स हो जो ना फाउंडेशन में ये दो एक्ट्स पढ़े हैं और ना इंटर में अब उनको पढ़ना पड़ रहा है because syllabus change हो गया। तो आप लोग बहुत लकी हो। हाँ, उसके बदले आपको कुछ नई चीजें पढ़नी पड़ रही है, जैसे कि कंपनी इनकॉर्पोरेट आउटसाइड इंडिया, बहुत ईजी और बहुत इंटरेस्टिंग कंसेप्ट है, आपको मजा आएगा। And my favourite act, the foreign exchange management act. ओहो भाई साहब, मैं मजाक नहीं कर रहा हूं, जितना ज्ञान और जो नॉलेज और जो मजा फेमा देता है ना भाई, अरे नेक्स्ट लेवल सेटिस्फैक्शन है भाई। मैं फाइनल में पढ़ता पढ़ाता था, इतना मजा आता था ना फेमा में, आपको क्या बोलूं। And I am giving you a challenge, you guys are going to love this chapter a lot. So all in all एक बहुत अच्छा चेंज syllabus में इंटरमीडिएट के मई 24 ऑनवर्ड्स स्टूडेंट्स के लिए आया हुआ है। तो आप ये लकी लकी विनर्स हो जिनको ये बेनिफिट्स मिल रहा है। सर हम लोग हमारी क्लास कैसे लेंगे, आज कौन सा चैप्टर स्टार्ट करेंगे और कैसे आगे बढ़ेंगे, आइए देखते हैं, उन सब चीजों के बारे में आज बात करते हैं। सर सबसे पहले मैं आपको कुछ जनरल टिप्स देना चाहता हूं, बिकॉज अभी हम लोग एक बैच स्टार्ट कर रहे हैं, एक बहुत लंबा साथ हम लोग अभी आ, है ना, साथ हमारा होने वाला है। यार मैं आपसे पता है क्या कहना चाहता हूं, अगर शुरुआत अगर हम लोगों ने अच्छी कर ली ना, शुरुआत अगर हम लोगों ने जबरदस्त कर ली ना एकदम, और शुरुआत से अगर हम एकदम क्रिस्टल क्लियर हमारे दिमाग में चीजें रही कि भाई एग्जैक्टली क्या करना है, तो हमें एक्चुअली पता चलेगा कि हम कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं और कैसे स्कोर कर सकते हैं। तो ये मैं आपसे आज पहली दफा ही आपको कहने वाला हूं, तो कृपया करके इसको ध्यान से सुन लेना। पूरे क्लास में मैं दोबारा रिपीट नहीं करूंगा कि हम लोग कैसे पढ़ाई करना चाहिए, क्या कैसे करना चाहिए। मैं आज ही अभी आपको सारी चीजें एक साथ बता दिए देता हूं। सर लॉ में सबसे पहली चीज आप सोच लेना, मगिंग अप का ऑप्शन इधर नहीं है। You can't mug up in the law. अगर आप सोचोगे कि सर फाउंडेशन में किसी तरह मैंने मगअप कर लिया था और अभी मैं कर लूंगा, निकाल लूंगा, ये कर लूंगा, वो कर लूंगा, it is not going to happen. Learning this many number of sections is practically impossible and trust me, I will not recommend that. Yes, so rather what you should do is concept पे फोकस करो, क्लैरिटी के लिए जाओ, बिकॉज आपको पता होगा एमसीक्यू और डिस्क्रिप्टिव में ये आपका सब्जेक्ट ब्रोकन डाउन किया गया है। हमें क्वेश्चंस भले घर ले आने नहीं मिलते, बट जो क्वेश्चंस की मैंने अभी हमारे प्रीवियस क्लासेस में मैंने बच्चों से जब इंटरव्यूज लेता था, जो टॉपर्स या एआईआर आए थे मेरे, मैंने उनसे जब इंटरव्यूज में पूछा कि आप एमसीक्यूज के बारे में क्या कहेंगे, मतलब इजी थे, मॉडरेट थे, टफ थे, कैसे थे, तो बच्चों ने कहा सर मैक्सिमम अगर आप हमसे पूछेंगे ना तो वो इजी साइड में ही आते हैं।
हाँ, कुछ मुझे ऐसे लगे थे जो मॉडरेट थे, बट एज सच पूरे पेपर में I don't recall even single और maybe not more than 2 MCQs will be there जिन्हें मैं टफ कह सकता हूं। And this was, you know, a number of students told me this, not on one student. And you know what you can do is, आप अपने सीनियर से जिन्होंने ऑलरेडी एग्जाम दिया, आप उनसे ये चीजें कंफर्म भी कर सकते हैं कि whether this is true और नॉट। तो मैंने कहा how do like, ऐसे क्यों हो गया कि आपको एमसीक्यू इजी लग रहा है, क्या वो सच में बहुत बेसिक एमसीक्यूज पूछ रहे हैं? तो उन्होंने कहा नहीं सर, अगर आप लॉ को समझ कर पढ़ रहे हो, एप्लीकेशन के हिसाब से, एप्लीकेशन वे में पढ़ रहे हो, और आप ऐसे पढ़ रहे हो ना कि जैसे हर एक, मतलब अपने खून में डालना चाहिए हर एक प्रोविजन, पूरा लॉजिक, मुझे लॉ का लॉजिक चाहिए, अगर आप इस इंटेंशन से पढ़ रहे हो, things are going to get very easy there on. मैंने कहा वाह यार अमेजिंग है। तो हम भी वही करेंगे, कंसेप्चुअल क्लैरिटी पे बहुत फोकस करेंगे, और उसके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है सेल्फ स्टडी, सेल्फ वर्क। ना मैंने ऐसे सेल्फ स्टडी, मैं ये नहीं कह रहा हूं क्लास बंद करके बुक उठाकर खुद बैठ जाओ, that is also a good option, but it will take a lot of time and then maybe you know you'll take some more time to you know crack in that way. Right now what you can do rather is, आप ये क्लास अच्छे से करो, बट क्लास हो गया तो सब्जेक्ट हो गया, ये थॉट अपने दिमाग से निकालो। क्लास ये 50% है, इसके बाद 50% मेहनत आपको करनी है। तो कैसे करोगे सर? आप खुद एक बार पूरा लॉ पढ़ के निकालेंगे, दो बार पूरा लॉ पढ़ के निकालेंगे, मल्टीपल रिविजन्स करेंगे, राइटिंग प्रैक्टिस करेंगे, और रिविजन्स करते वक्त आप लोग चार्ट्स भी बना सकते हैं। देखो कुछ चार्ट्स मैं यहां पर आपको क्लास में बनाकर दिखाऊंगा ताकि आपको समझे कि चार्ट्स एक्चुअली बनते कैसे हैं। देखो it's not you know it's not easy to make even, है ना, कोई भी ऐसा नहीं बोल सकता कि सर बड़ा ईजी है, कोई भी हैवी चार्ट्स बना लेगा, नहीं। It may take a little bit of practice, but it is not impossible. It's very easy to understand, very easy to learn and read करते वक्त ही हमें समझ में आता है ना, हमारा रीडिंग ही ऐसा हो जाता है कि हम उसको चार्ट फॉर्म में रीड करते हैं, ऐसा हुआ तो ये करना है, वैसा हुआ तो वो करना है। बहुत सारे ना मतलब प्रोसीजरल कंसेप्ट्स आपके syllabus में है, वो प्रोसीजरल कंसेप्ट्स में आपको एक फ्लो चार्ट अपने दिमाग में बनाना पड़ता है कि क्या होने पर मुझे क्या करना है। And that's the way in which we will make charts, not notes. Because मैंने बहुत बच्चों को नोट्स बनाते देखा है, भाई नोट्स बनाना शुरू करते हैं और पूरी किताब छाप जाते हैं, पूरी किताब छाप जाता है भाई। मैं बोला अरे मतलब कर क्या लिया भाई आपने, एक और मॉड्यूल छाप लिया, उससे आपको क्या हासिल हो गया? That is something we need to take care of. इसके बाद सर जो भी हम पढ़ रहे हैं आपको उसको रिवाइज करके फिर क्लास में आना है। I know आपके पास काफी टाइम है, बहाने मत करना। आपकी सभी क्लासेस इवनिंग के पहले पहले खत्म हो जाती है और नेक्स्ट डे मॉर्निंग 8 AM तक आपकी कोई और क्लास नहीं होती। प्लीज बीकॉम वीकॉम का वास्ता मुझे मत देना, मुझे सब पता है आप कितना पढ़ते हो और कैसे करते हो, ठीक है। तो हम लोग भी सीए बने हैं, हम लोगों ने भी बीकॉम किया है, तो कृपया करके हमको येड़े में ना निकाले, है ना। वो डीजे सर बोलते ना ये येड़े, ऐसे येड़े में नहीं निकालने का, we know the facts. Okay, so आप लोग रिवाइज करके आइए, it it will give you a lot of confidence while sitting in the class and reading ahead, because हम पहले का पूरा नॉलेज लेकर उसके ऊपर आगे बिल्डअप करेंगे। Next important thing, enough writing practice हमें करना है, आरटीपीज, एमटीपीज, पीवाईक्यूज सब कुछ हमें करना है। आप लोगों की मदद के लिए I have already made a book with you know जिसमें प्रैक्टिस बुक है, जिसमें all the RTPs, MTPs and PYQs will be there. इसके अलावा एक एमसीक्यू बुकलेट भी है, those books will be separate and it is it will be soon, very soon it will be available for purchase on the same course पे जो आप देख रहे हो। तो that is going to come. अब इसको थोड़ा टाइम लगेगा, हम चीजें अभी स्ट्रीमलाइन कर रहे हैं, but then it will come, of course हमारा सब रेडी है तो वो तो जाना ही है। मीनवाइल आप लोग आरटीपीज, एमटीपीज और पीवाईक्यू से भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो यूनिट होता है या चैप्टर होता है, तो आप उस चैप्टर के बहुत सारे क्वेश्चंस अपीयर करके यूनिट वाइज चैप्टर वाइज आप अपीयर करके देख सकते हैं कि मुझे ये लिखते आ रहा है या नहीं। एंड ऐसा नहीं होगा कि आप पूरी क्लास कर लोगे और उसके बाद सोचोगे चलो आज मैं लिखना स्टार्ट करता हूं। This is not, this may even work in foundation. सुनो मेरी बात, ये फाउंडेशन तक चल जाता है, ये इंटरमीडिएट्स में नहीं चलता। क्यों? क्योंकि आपका syllabus कंप्लीट होते होते तीन महीने निकल जाएंगे भाई। syllabus कोई छोटा नहीं है, मैंने आपको syllabus दिखाया, मैं आपको एंड में दोबारा syllabus दिखाने वाला हूं। बहुत बड़ा syllabus है, बहुत सारे सेक्शंस, आप समझ लो कंपनीज एक्ट की आपको 148 प्लस उधर के और 10, आपको बहुत सारे सेक्शन, 150 प्लस सेक्शन तो यहीं पढ़ने हैं। उसके अलावा इधर आपको अदर लॉज में भी है, फेमा है, उसके भी आपको पढ़ने, जनरल क्लॉजेस एक्ट है। तो भैया इतना बड़ा अगर syllabus है, अगर आप 200 सेक्शंस पढ़ रहे हो तो प्लीज समझ लेना ये कोई छोटी जर्नी नहीं है। और इसमें आप सोचोगे कि मैं पहले पूरा क्लास निपटा लूंगा, फिर मैं अपने आप से पढ़ूंगा और फिर मैं अपने, it is not going to work. Hard work और डेडिकेशन डे वन से चाहिए, specially for those students who are planning for both groups. आपके लिए there is no other alternative to hard work. अभी से लेके आपकी जब तक मई 24 की एग्जाम्स नहीं हो जाती, आपके जीवन में इसके अलावा और कोई गोल नहीं होना चाहिए, यही एकमात्र गोल होना चाहिए बस, ठीक है। यस, बहुत सारी चीजें हम लोग बात करेंगे एक बार, धीरे धीरे मैं आपको सारे इंफॉर्मेशन देता रहूंगा। ओके, मेन एग्जाम देने से पहले मिनिमम, बेयर मिनिमम तीन फुल syllabus टेस्ट सीरीज आपको देनी पड़ेगी, देनी ही पड़ेगी। हम लोग भी आपके साथ कुछ ऐसी एक्सरसाइजेस करने वाले हैं, टेस्ट एंड एमसीक्यू कंपाइलर्स ये भी हम करने वाले हैं। बट मैं क्या कह रहा हूं, स्पून फीडिंग के ऊपर डिपेंडेंट मत रहो। अब आप एक इंटरमीडिएट प्रोफेशनल कोर्स के इंटरमीडिएट स्टूडेंट्स हो, you should stop waiting for spoon feeding and you should start working hard on your own. तो ये फुल syllabus टेस्ट सीरीज आपको मिनिमम तीन देनी है before the exam day comes. Then we can say that okay, मैंने इफेक्टिवली लॉ पढ़ा and that's why I have scored this much. Sir आप ये क्लासेस कहां देख सकते हैं? बहुत अच्छी सवाल है।
सर ये बैच आज स्टार्ट हो रही है, आज डे वन है, आज से लेके 10 तारीख तक सारे लेक्चर्स इसी यूट्यूब चैनल Ekagrata CA पे आएंगे, 12 बजे आएंगे, आप डेली बेसिस पे इसको देख सकते हो without any problem. Then after that what is going to happen sir? After that you will have to make a choice whether you wish to continue the batch or not. If you think on continuing the batch, you'll have a couple of options. For example, आप Android app से भी देख सकते हो, आप iOS app से भी देख सकते हो, और आप अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप पे वेब एक्सेस से भी देख सकते हो। ठीक है, यू यू नो अभी हमने वो ट्रायल जो अभी चल रहा था, आप वो ट्रायल में मैंने आपको कहा था कि और भी ट्रायल्स होंगे, डोंट वरी, ऐसा नहीं है, और भी डेमोज हम लोग देंगे ताकि आप लोग को चीज़ें समझे। ट्रायल्स जब होंगे आप मल्टीपल प्लेटफॉर्म से उसे अटेंड करिए और जो सबसे बेस्ट प्लेटफॉर्म को लगता है उससे आप मेन क्लासेस कंटिन्यू कर सकते हैं। ठीक है, चलो, from where to buy, of course आप सभी को जानते हो, लिंक्स यहाँ पर दे रखी है। एंड uh, हम लोग बात करेंगे ekagrata dot co dot in की, वहां जाइए और वहां पे आपको सारे क्लासेस मिलेंगे। इनफैक्ट हमारा ऐप अगर आप डाउनलोड करोगे उसका भी लिंक दे रखा है, वहां पर भी आपको ये चीजें मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों, I am a strong believer that researching things before accepting them is a very good strategy. Law में एक बहुत बड़ी चीज है जो शायद लोग आपको बताते नहीं है, बट आपको जानना चाहिए। Law is all about interpretation. एक सेम लाइन, दो व्यक्ति सेम लाइन ना, सेम वर्ड्स सेम एक जगह पे लिखे हुए, वो एक लाइन जब दो व्यक्ति पढ़ते हैं वो दोनों उससे दो अलग इन्फरेंसेस ड्रॉ कर सकते हैं। That is the beauty of this language. अब लॉ है, एक लैंग्वेज को यूज करके लिखा गया है, और ये लैंग्वेज का इनहेरेंट फ्लॉ है that there can be more than two, there can be two और मोर, है ना, there can be two or more interpretation of the same line, and that interpretation will you know make a lot of difference in real world, and therefore we need to research whether our viewpoint of this particular law is correct or widely accepted or not. मैंने कई दफा आपको कई बुक्स के अंदर भी मिस्टेक सॉल्व करवाई है, आपने देखा होगा एलएलपी में ऑलमोस्ट मैं बोल रहा हूं कम से कम 4 से 5 हम लोगों ने करेक्शंस करवाए, कई एग्जाम्पल्स हमने निकलवाए इंस्टीट्यूट को ईमेल करके। तो मैं नहीं कह रहा हूं कि वो गलत इंटेंशनली लिखे थे, it was just an interpretational error. Any one of us can do. Even it may happen कि हम एक इंटरप्रिटेशन लेके लॉ का चल रहे हैं, वेल इन दैट केस उसका इंटरप्रिटेशन कुछ और ही था, जो शायद हमारे जैसे बाकी मैक्सिमम लोग भी गलत इंटरप्रेट करके चल रहे थे, जब तक कोई केस लॉ नहीं होता और जजेस उसको इंटरप्रेट नहीं करते और फिर वो करेक्ट इंटरप्रिटेशन बाहर नहीं रखते। बहुत सारे लॉज हम लोग ऐसे ही ग्रे एरिया में फॉलो कर रहे हैं।
तो always always research and then accept कि हाँ हमारा इंटरप्रिटेशन सही है या नहीं। कहाँ रिसर्च करेंगे? You have a power of Google जो हमारे वक्त में नहीं थी उतनी, आज आपको है। नेक्स्ट, मैं स्टूडेंट्स को रिकमेंड करता हूं कि आप अपनी खुद की रिसर्च भी करिए। मैं तो आपको बहुत सारी चीजें दिखाने वाला हूं, बट आप खुद भी अपनी रिसर्च करिए और come up with the questions and then will solve those questions you know together. तो इससे क्या होगा ना, you will actually become a professional. आप स्टूडेंट से प्रोफेशनल का जर्नी अब हमें करना है। आप समझना ये बात, यहां से पास होने के बाद आप एक्चुअली फिजिकली अपने घर से उठकर एक ऑफिस के अंदर जाकर बैठकर काम करने वाले हो। आर यू नॉट? क्या आप लोग आर्टिकलशिप नहीं करने वाले? डमी का प्लान है क्या? अरे है क्या? है ना, करने वाले हो ना। तो भाई अगर आज से आठ नौ महीने बाद या चलो कुछ और समझ लो दस महीने बाद, ग्यारह महीने बाद अगर आपको कहीं जाकर अप्लाई करना है, एक साल के अंदर आपको जॉब अगर लगनी है, आर्टिकलशिप अगर करनी है, तो मेरे पास तो यही टाइम है ना आप लोगों को स्टूडेंट से प्रोफेशनल्स की तरफ बढ़ाने का। और मैं अपना काम पूरी तरह से करूंगा प्रोवाइडेड आप मुझे सपोर्ट करते रहिए। तो आपको सेल्फ रिलायंट बनाने की कोशिश मैं इस क्लास में करूंगा और आपको कोशिश दिखती रहेगी। I believe that rather, rather catching a fish for someone, it is better that I teach him fishing. Why? Because अगर मैं आपको एक बार फिश पकड़ के दे दूं, आप मेरे ऊपर डिपेंडेंट हो जाएंगे। बट अगर मैं आपको फिशिंग सिखा दूं तो आप मेरे पे नहीं और किसी और पे भी, आप कभी किसी पे डिपेंडेंट नहीं रहोगे। You will be independent and you will know what to do, how to do it and where to get help for doing it. And that's what we are going to achieve through this class. आप लोग मेरा स्ट्रैटेजी जानते हो, so whatever I am saying ये आप लोगों ने फाउंडेशन में ऑलरेडी देख रखा है, so I don't think it will be difficult for you to understand. Next, I recommend CA intermediate में group studies is a wonderful way in which you can you know hone your skills. आप लॉ का अंडरस्टैंडिंग सुधार सकते हो, रिविजन्स कर सकते हो, आप आरटीपीज, एमटीपीज और पीवाईक्यूज को डिस्कस कर सकते हो, आप एमसीक्यूज में एक दूसरे से कंपीट कर सकते हो, और आप अमेंडमेंट्स अगर होता है तो वो भी आपस में डिस्कस कर सकते हो कि sir why was this amendment needed, अरे ऐसा क्या बिगड़ रहा था पहले के लॉ में, what was that loophole जिसको एक्सप्लॉइट किया जा रहा था, जिसको फिल करने के लिए लॉ ने अमेंडमेंट लाया है। And all these discussions, trust me, will give you in-depth understanding of the subject law, which will actually go, which is actually going to make you a very, very, very talented professional going forward. ऐसा भी हो सकता है कि आर्टिकलशिप में सर बोले कि भैया इससे पहले कहीं काम करके आए हो क्या, इतना ज्ञान कहां से लेके आए हो। So that is what we are going to achieve. Yes, एक दूसरे के पेपर कंडक्ट करना, सॉल्व करना, चेक करना, ये सारी चीजें भी आप लोग ग्रुप स्टडी के माध्यम से कर सकते हैं। But there is a caveat, there is a catch, there is one very big thing that you should keep in mind. Group study में ग्रुप आता है और ग्रुप में सभी प्रकार के लोग होते हैं। कुछ लोग सीरियसली ग्रुप में सीरियस काम करने आते हैं, तो कुछ लोग ग्रुप में सिर्फ टाइम पास करने आते हैं, ठीक है।
I would request you all to be very very careful before you know joining a group. I don't want you guys to end up doing time pass in any of the groups. The moment you feel कि टाइम पास हो रहा है, आप उसको म्यूट कर दो या आप जस्ट लीव द ग्रुप। अगर आपको लग रहा है कि काम की चीजें और बेकाम की चीजें दोनों इक्वली हो रही है, आप उसको मॉडरेट कर सकते हैं। But yes, I will recommend group study, but limited extent में। Limited extent in the sense not more than half an hour a day, और maybe you know sometimes even Sundays को आप एक घंटे का सेशन रख रहे हो। ऐसा ना हो कि दिन में बस लगे हैं चार लोग ऑडियो कॉल पे बैठे हैं, दो घंटे तीन घंटे टाइम पास कर रहे हैं, दैट शुड नॉट हैपन। ठीक है, मॉडरेटली आप इसको यूज कर सकते हो। चलिए करते हैं पेपर नंबर टू की शुरुआत। बहुत सारी बातें हम लोगों ने कर ली। आ, आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं कंपनी लॉ एंड एलएलपी के साथ। पहले चैप्टर जो आता है वो है प्रिलिमिनरी। इसके अंदर हम सिर्फ दो सेक्शन पढ़ने वाले सर, बस, हाँ, सेक्शन नंबर वन और सेक्शन नंबर टू। तो सर फिर ये चैप्टर तो एक पेज का होगा ना। <laughs> काश जीवन इतना आसान और सरल होता दोस्त। जो सेक्शन नंबर टू की बात मैं कर रहा हूं ऑफ द कंपनीज एक्ट, बेटा that section is having definitions and those definitions are very important for us to know before we actually start learning law, मतलब studying law. क्योंकि ऐसे ही रैंडमली आगे आप सेक्शन पढ़ते रहोगे और उसमें नेटवर्थ लिख के आ जाएगा, ऐसे ही आप पढ़ते रहोगे और मे बी उसके अंदर बुक्स लिख के आ जाएंगे, डॉक्यूमेंट्स लिख के आ जाएंगे, books of account, financial statements लिख के आ जाएंगे। You should know what do you mean by document. ये बुक्स ऑफ अकाउंट क्या होता है। ऑफिसर, आपने देखना हर सेक्शन के नीचे लिखा होता है officer who is in default will be charge this फलाना पेनल्टी, ढिमका पेनल्टी, जेल भेजो, कत्लेआम करो। अरे मतलब कत्लेआम नहीं है, बता, बता रहा हूँ। हर सेक्शन के नीचे आप ऑफिसर इन डिफॉल्ट को पकड़ के जेल में ठूसते रहते हो। अरे भैया ये ऑफिसर इन डिफॉल्ट होता कौन है ये तो पता चले। ये शेयर्स क्या होता है, सब्सिडियरी क्या होती है, होल्डिंग क्या होती है, बहुत सारी ऐसी डेफिनेशंस है जो हमें पता होनी चाहिए before we actually go about and study and understand law. And that is what exactly we are going to do in this couple of days in the chapter number one preliminary. इसके बाद जो चैप्टर आएगा आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। वाई? यस बेटा जी, तो वो भी मैं आपको आज बताने वाला हूं। इसमें है incorporation of company and matters incidental thereto. ये हमने फाउंडेशन में ऑलरेडी कवर कर रखा है बहुत सारा पार्ट इसमें से, तो you guys are going to enjoy definitely जब हम ये चैप्टर पढ़ेंगे। Then there is prospectus and allotment of securities, share capital and debenture. यहां से इंटरमीडिएट चालू हो गया, डिपॉजिट्स है, चार्जेस है, management and administration, very big chapter. I I don't call this a chapter, I call this a cluster of chapters. अगर आप देखेंगे मैनेजमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन में इतनी सारी चीजें हैं, इतनी सारे छोटे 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 पार्ट्स हैं जिनको क्लस्टर करके मर्ज करके मैनेजमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन ये एक बड़ा ओवरऑल चैप्टर बना है। देन डिक्लेयर एंड डिविडेंड है, अकाउंट्स है, ऑडिटर है। पहले यहाँ पे आपका syllabus कंप्लीट होता था, अब दो चीजें ऐड हो गई है, मैंने आपको बताया।
Company incorporate outside India and LLP. Going forward हम लोग अदर लॉज भी कवर करेंगे, general clause act, interpretation and FEMA. That is entire syllabus that we are going to do and complete. So let's start with the first and foremost preliminary. ठीक है, एंड इससे पहले कि अब हम एक्चुअली पढ़ना पढ़ाना स्टार्ट करें, मैं एक बारी अपने अमेजिंग स्टूडेंट से चैट करना चाहूंगा। यस, uh, राजीव सातवानी ने हाथ रेस किया है, तो मैं जरा इससे बात कर लूं फटाफट। राजीव, क्या आपको मेरी आवाज आ रही है?
जी सर
अरे भाई साहब गुड मॉर्निंग, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
थैंक यू सर.
कैसा लग रहा है?
Experience है।
बढ़िया है। Liking the you know all जो भी आपका सिस्टम, कैसे देख रहे हो आप पहले ये बता दो,
सर फोन से देख रहा हूँ मैं।
एंड्रॉइड और आईओएस
सर एंड्रॉइड।
कैसा लग रहा है? मतलब मस्त लग रहा है यूआई एंड ऑल।
हाँ सर बढ़िया लग रहा है। पिछली बार जब फाउंडेशन आपसे पढ़ा था तब तो टीवी पे देख रहा था।
<laughs> टीवी पे?
जी सर। हाँ, शुरू शुरू में आया था और अ, मेरे ब्रदर भी आपसे पढ़ा हुआ था।
क्या नाम उनका?
सर चिराग सतवानी नाम है।
चिराग, अच्छा हाँ हाँ हाँ।
तो उन्होंने रिकमेंड किया कि Adarsh Joshi का कोई पढ़ाएगा नहीं तो।
आ, आप कहाँ से आप कहाँ से है?
सर इंदौर से।
इंदौर से हो क्या? अरे वाह वाह, अमेजिंग अमेजिंग चिराग। आ, तो आपका नाम एक बार, आपका ब्रदर चिराग और आपका नाम आपने बताया राजीव। राजीव भाई मिलके मचा देंगे, मजा कर लेंगे। और आपको कोई भी डाउट है, क्वेरी, आप यहाँ पर देख सकते हो। डाउट्स पूछने के लिए भी चैट्स है, आप रेज हैंड का फीचर भी यूज कर सकते हैं, पोल है। आपको आई थिंक डेमो लेक्चर्स में आपने सब चीजें देख ली होगी, राइट?
जी सर देखिए ना।
यस, चलो अमेजिंग है। Thank you so much for sharing your experience. हम लोग तो कनेक्टेड रहेंगे, बात करते रहेंगे। बहुत ही कूल बैच करने वाले हैं ना। Thank you so much, thank you so much Rajeev. या तो दैट वाज राजीव। और करेंगे मंताशा, बात करेंगे धीरे धीरे, हर थोड़ी थोड़ी देर में, क्या ना मोनोटोनस जब होने लगेगा ना, मैं बात जरूर आप लोगों से करूंगा। फिलहाल वक्त है पढ़ाई स्टार्ट करने का, बहुत सारी बातें हो गई। Now let's start with our chapter number 1, preliminary. Sir ये इंस्टीट्यूट ने चैप्टर्स खुद अपने मन से बनाए हैं या ये चैप्टर्स कहीं से हमने बोरो किए या किसी ने आइडिया हमें दी? बेटा ये मोटा मोटी अगर मैं आपसे बात करूँ, रुको मैं आपको बताता हूँ, मोटा मोटी अगर मैं आपसे बात करूँ तो ये आइडिया हमें आई थी यहाँ से। कहाँ से? mca.gov.in पे जब आप ई बुक्स में या कोई भी आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं, मैंने आपको ऑलरेडी बताया है। मैं हर बारी आपको ये दिखाता हूँ बिकॉज बहुत सारे बच्चे भूल जाते हैं बार बार। अगर आप देखेंगे, अगर आप ध्यान से देखेंगे, मैं थोड़ा जूम इन करता हूँ, बहुत सारे बच्चों को शायद दिख नहीं रहा होगा। Let me just zoom in.
अगर आप कंपनीज एक्ट का बेयर एक्ट देखेंगे तो उसके अंदर ये चैप्टर्स ऑलरेडी बने हुए हैं। ये जो चैप्टर्स आपके मॉड्यूल में आपको दिख रहे हैं ना, ये चैप्टर्स इंस्टीट्यूट ने नहीं बनाए, ये खुद कंपनीज एक्ट ने क्रिएट किए हुए। आप लोग एक काम करो भाई साहब, सुनो ना, आप लोग एक काम करो, पहले तो बात डेढ़ सौ लाइक हो जाने चाहिए थे अभी तक, ठीक है, तो उसके लिए कुछ कर दो। और दूसरी बात सुनो ना, आप यहां पर देखो, और अभी अभी मैंने आपको पूरा syllabus आपका बताया, क्या आपके syllabus में सेम दिख रहा है? Preliminary, incorporation of company, prospectus, समझ में आ रहा है? ये prospectus and allotment of securities का ही पार्ट है। देखिए पार्ट वन, पार्ट टू, ये चैप्टर थ्री का ही पार्ट है, हमने देख लिया। Share capital and debenture, deposits, charges, management and administration, declaration and payment of dividend, accounts, audit, दिख रहा है। अब यहां पे पहले एंड हो गया था, यहां पे सेक्शन 148 तक हो गया था। 149 ऑनवर्ड्स ये जो appointment and qualify qualification of directors, ये फाइनल में हुआ करता था, अभी वो सेल्फ पेस्ड लर्निंग में फाइनल में गया हुआ है। अगर आप थोड़ा नीचे आप स्क्रॉल करेंगे, थोड़ा नहीं अच्छा खासा आप नीचे स्क्रॉल करेंगे, करते रहो करते रहो, ठीक है, करते रहो, एक सेकेंड, ज्यादा कर दिया क्या हम लोगों ने? हाँ एक मिनट एक मिनट, हाँ ये रहा, दिख रहा है कंपनीज इनकॉर्पोरेट आउटसाइड इंडिया, दिख रहा है 22। ये जो सीरीज ऑफ सेक्शंस है ना, ये देखो, ये पूरे 379 से लेके अब आप देखते रहो 393 तक, ठीक है, इतने सारे सेक्शंस, और इसमें कम से कम 10 ऐसे इंपॉर्टेंट सेक्शंस है जो हमें बहुत अच्छे से करने हैं। ये सभी सेक्शन, और one of the section is foreign कंपनियां, इसमें तो बहुत सारी चीजें इसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं। ये पार्ट भी अब आपके syllabus में डाल दिया गया है, ठीक है। इसके अलावा यही वेबसाइट पे अगर आप जाते हो एक्ट्स के अंदर तो आपको एलएलपी एक्ट भी मिल जाएगा, एलएलपी एक्ट के भी सारे सेक्शंस यहाँ पर मिल जाएंगे, ठीक है, देखो है ना, ये सारे आपको मिल जाएंगे। तो बेसिकली जो चैप्टर्स आपके मॉड्यूल में अभी आज आपको दिख रहे हैं, ये चैप्टर्स इंस्टीट्यूट ने डायरेक्टली बेयर एक्ट से ही उठाकर रखे हुए। अब बेयर एक्ट और ये सेक्शंस के बारे में एक छोटा सा सवाल मैं आपसे पूछता हूं। कई बार बुक्स में ऐसा लिखा होता है, ठीक है, मैं आपको एक बेयर एक्ट डाउनलोड भी करके दिखाता हूं, जस्ट इन केस अगर आप लोगों के पास नहीं है, आप यहां से कंपनीज एक्ट का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। बस इस पर क्लिक करिए, यहाँ आपको पीडीएफ दिख रहा है, देखो वन पॉइंट नाइन एमबी का, इसको आप डाउनलोड करिए, देखिए आपके सामने पीडीएफ आ जाएगा। आप इजीली यहाँ से इसको कहीं पर भी सेव कर सकते हैं, ठीक है। चलो, मेरे पास ये चीज़ें ऑलरेडी है तो मैं ज़रा वहाँ से निकाल लेता हूँ। अरे मेरे पास बहुत है भाई, मेरे पास, तुम बताओ ना मेरे पास क्या नहीं है ये बताओ। सब कुछ है मेरे पास, सब कुछ है मेरे पास। तुम ऐसी एक चीज़ नहीं बता सकते जो मेरे पास नहीं है।
हम्म, वक्त, माँ सब है मेरे पास। सबसे बड़ी चीज़ तुम लोगों का प्यार है भाई, इससे बड़ा और कुछ नहीं हो सकता, समझे ना, इससे बड़ा और कुछ नहीं हो सकता भैया। इतनी मेहनत करने से अच्छा नहीं नहीं नहीं, आप बोलो ना एक बार, आप देखो क्या मैं कंपनी से डाउनलोड ना कर लूँ? बात तो सही है। <laughs> ओ मीम आता ना, बात तो सही है। <laughs> तो कंपनीज एक्ट 2013 पहले हम देख लेते हैं। एक छोटा सा सवाल मेरे दिमाग में आ रहा था। हाँ जी, गुड आफ्टरनून, हेलो तिशा। अरे भाई साहब बहुत बहुत स्वागत है तिशा मैडम आपका। एकता हेलो। नोट्स कहाँ मिलेंगी? पहले क्लासेस परचेस करनी होगी क्या बेटा? नोट्स पीडीएफ वर्जन में आपको क्लासेस के अंदर मिलने वाली है, अलग से परचेस करने का भी ऑप्शन आएगा, अभी कुछ दिनों में व्हाट्सएप इस पे वेबसाइट पे दिखने लगेगा, ठीक है। Thank you so much for joining in all the people, thank you Tisha, thank you. Yes, एक सवाल आप लोगों से पूछना था कि बहुत सी बार ना ऐसा लिखा होता है, फॉर एग्जाम्पल सेक्शन 1141, इसे कैसे पढ़ने का रे, इसको कैसे पढ़ने का? यह है सेक्शन 114 सब सेक्शन 1, बराबर क्या? देखो क्या मैं बोल सकता हूं, sub section 1 of section 114, पक्का? चलो लाइव एक्शन में देख लेते हैं ये चीज। तो यह है 143, ठीक है, यह है 143। इसे क्या मैं कह सकता हूं कि भैया ये तो सेक्शन है, देखो क्या मैं कह सकता हूं कि ये तो सेक्शन है मुन्ना, ये तो सेक्शन है मुन्ना, ठीक है। अब आप देखना यहां पे लिखा है 1 ब्रैकेट में, क्या मैं कह सकता हूं कि ये सब सेक्शन है? सर ये आप बच्चों वाली चीजें क्यों पढ़ा रहे हो? बेटा देखो मैं तो क्लास ऐसे पढ़ाऊंगा ना कि मेरे को बेसिक से एंड तक आपको एडवांस तक ले जाना है। कुछ चीजें अगर आपको पता है तो बैठ के थोड़ी देर झेल लो मेरे साथ, क्योंकि जिनको नहीं पता वो तो कुछ नया सीख सकते हैं ना उससे। हम्म। अब उसके बाद यहां पर ए लिखा है, अब सर इसे मैं क्या कहूं, बोलो सर इसे आप क्लॉज कह दो। तो अगर मुझे इस वन का एड्रेस बताना है तो मुझे क्या बोलना पड़ेगा, sub section one of section 143 of the companies act 2013। अगर मुझे इस ए का एड्रेस बताना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, clause A of subsection 1 of section 143 of the companies act 2013, ठीक है। तो इसको लिखने के दो तरीके आपके सामने आ जाएंगे। सर कौन से दो तरीके? रुको जरा, रुको, सब्र करो, बोला धक्का मुक्की नहीं करने का, है? हाँ। तो सर इसको लिखने के दो तरीके हमारे सामने आ रहे हैं। पहला 143 1A, section 143 subsection 1 clause A, sir ये तो सॉर्टेड है। हाँ। दूसरा जो है, जो हम बीकॉम में यूज करते हैं वो ये है क्लॉज ए, जब भी आप क्लॉज लिखे ऐसा ब्रैकेट लिखेंगे, ऑफ सब सेक्शन 1, जब भी सब सेक्शन 1 लिखेंगे ब्रैकेट करेंगे, ऑफ सेक्शन 143। अब 143 को ब्रैकेट करने का नहीं, सेक्शन को ब्रैकेट नहीं करने का, और ऑफ कंपनीज एक्ट का टी, सी और ए हमेशा कैपिटल होगा। सर ये तो सच में बहुत ही ज्यादा लॉन्ग हो गया है ना, सेक्शन 143 1A, करेक्ट। अब ऐसे ही मैं कुछ और एड्रेसेस आपसे पूछूंगा और आप मुझे लिख के बताएंगे, ठीक है। चलो पूछ रहा हूं, रुक जाओ, दूसरे सेक्शन का पूछता हूं ना, रैंडम। हाँ जी, हाँ जी बेटा जी, मुझे आप इसका एड्रेस बताइए, ये जो सी लिखा है ना, मुझे इसका एड्रेस बताइए। मैं जूम इन कर दूं थोड़ा और, अगर आपको नहीं दिख रहा होगा मैं और जूम इन करता हूं, क्योंकि कुछ बच्चे जैसा कि मुझे अभी राजीव ने कहा कि मोबाइल से मुझे देख रहे हैं, तो आप लोगों को शायद देखने में दिक्कत ना हो जाए, मैं वो नहीं चाहता कि आपको दिक्कत हो जाए, इसलिए मैंने उसको जूम कर दिया। अब आप देख के बताइए। यस, एड्रेस बताओ sir. Section 92 sub section 1 clause C. Yes, हम ऐसा भी कह सकते हैं sir, clause C of sub section 1 of section 92। ठीक है भाई, स्मार्ट है मेरे क्लास के बच्चे, मेरे क्लास के बच्चे सोना उगले उगले हीरे मोती। अरे सर, अरे सर जी क्या है, क्या कर रहे हैं सर, क्या कर रहे हैं? हाँ जी, okay. Now I want to ask you the address of this B. ये आपके syllabus में है। चलो भाई बताओ, एड्रेस बताओ, मैं इधर भी देखता हूं, आप लोग एड्रेस बताओ। चीकू पटेल सर आप कहाँ से हो? बेटा मैं तो इधर से ही हूँ, आप कहाँ से हो? <laughs> मतलब पुणे से बेटा, मजाक कर रहा, पुणे महाराष्ट्र से। <laughs> ऐसे गेम लेता रहता हूँ। चलो आओ भाई, हाँ जी हाँ जी, चलो आओ आओ, ठोको ताली, ठोको लाइक। हाँ sir, 87 1 B, wrong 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 wrong. जितने भी लोगों ने रॉन्ग रॉन्ग, एक भी राइट आंसर नहीं मिला मेरे को अभी तक।
I think Rishikesh the fact of boy जो है वो ऋषिकेश है। आई थिंक आपने सही लिखा है। देख रहे हो, मतलब हम सीख रहे हैं ना, इसका मतलब ये जो पूरी एक्सरसाइज मैं करा रहा हूं गलत नहीं है यार। गलती क्या है ना, लोग डायरेक्टली लॉ पढ़ाने लग जाते हैं। आप उनको पहले लॉ पढ़ना सिखाओ तो खुद से, कि ताकि कल अगर आप कुछ पढ़ा रहे हो उन बच्चों को कुछ देखना रहे तो जाकर देख सके, है ना? सही है। चलिए इसके बारे में बात करते हैं। सर सेक्शन तो 87 है, कोई पंगा नहीं है। सब सेक्शन 1 है, इसमें भी पंगा नहीं है। लेकिन आप डायरेक्टली एबीसीडी नहीं बोल सकते बिकॉज यहां पर आपको दिख रहा है क्लॉज 1, स्मॉल रोमन 1 दिख रहा है। अब ये क्लॉज के अंदर जो एबीसीडी दिख रहा है ना आपको, ये सब क्लॉज है। तो इसे लिखते वक्त मैं कैसे लिखूंगा, तो देखना यहां पर मैं रेड से लिखता हूं, section 87 sub section 1 clause 1 sub clause A B C whatever आप जिसको मेंशन करना चाहते हो। दिखा दिखा? यानी आप पढ़ते वक्त इसको पढ़ेंगे sub clause B bracket of clause 1 of sub section 1 of section 87 of the Companies Act 2013। Yes, तो ये छोटी छोटी मगर मोटी बात है, बहुत सारे लोग यहाँ पर मिस्टेक कर देते हैं, तो मैं नहीं चाहता कि आप गलती करें। अब थोड़ा और आगे जाते हैं सर, इसी तरह से चलिए ये बता दीजिए फिर। अब जिंदगी दो पल की, चलो ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पर बता दो क्या है। चलो बेटा, एक सब सेक्शन ऑलरेडी था ना वहां पे 1, तो सब सेक्शन के नीचे और सब सेक्शन कैसे क्रिएट करो? उसके नीचे क्लॉज होगा, क्लॉज के नीचे सब क्लॉज होगा, फिर सब क्लॉज के नीचे और आप सब क्लॉजेस क्रिएट कर सकते हो। चलिए अब यहां पर थोड़ा सा चेंजेस आ गया है। क्या चेंजेस आ गया है? अब टेक्निकली जो अभी तक आपने पढ़ा उसके हिसाब से आपका मन कर रहा होगा इसको बोलने का sub section 2 of section 2, But that my friend will be wrong. Section 2 of the Companies Act has no subsection, it has clauses. अब सर ये चीटिंग क्यों? यानी इसको अगर मुझे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का एड्रेस देना है तो clause 2 of subsection of section 2 बोलना पड़ेगा direct. Clause 2 of section 2, मुझे इसमें सब सेक्शन नहीं बोलना है। Answer is no. Sir why? Because आप देखेंगे जहां कहीं पर भी सबसेक्शन होता है ना, तो आप सेक्शन के बाद टेक्स्ट चालू होने से पहले वो नंबर आ जाता है। फॉर एग्जाम्पल यहां पे सेक्शन 1 बनाया आपने, इसका टेक्स्ट चालू होगा उससे पहले एक और नंबर आ गया, इसलिए मैंने इसको सब सेक्शन बना लिया। फिर एक नंबर आया, ये एक और सब सेक्शन हो गया, ये एक और सब सेक्शन हो गया, ये एक और सब सेक्शन हो गया। अब ये जो सब सेक्शन 4 था इसके अंदर और ये पॉइंट ए आ गया तो मैंने इसको क्लॉज बना दिया। अब इसके अंदर और एक पॉइंट होता तो मैं उसे सब क्लॉज बना देता। लेकिन अगर आप सेक्शन 2 पे ध्यान देंगे, सेक्शन 2 डायरेक्टली यहां पर बिना कोई नंबर के इन दिस एक्ट करके एक टेक्स्ट चालू हो गया। That means they have not divided section 2 into multiple subsections. Rather, they have only one section number 2 and all the others are closed. समझ में आया? तो याद रखना there are no subsections in section 2. Sir एक बार आप दूसरा कोई एक्ट दिखाएंगे? All my it will my it's it will be my pleasure. ये लो, ये है आपका एलएलपी एक्ट, ठीक है। चलो एलएलपी एक्ट के अंदर मुझे ये बॉडी कॉर्पोरेट का आप ये बता दो, एड्रेस बता दो। ये जो पॉइंट नंबर डी दिख रहा है ना, पॉइंट नंबर डी देखो, बॉडी कॉर्पोरेट दिख रहा है, ये यहाँ पे कुछ है ही नहीं मेरे पास उसको जूम इन करने के लिए, समझ जाओ थोड़ा तुम लोग। हाँ इसका बता दो मेरे को एड्रेस। क्या बात है उदय भाई, मजा आ गया आपको देख के। बताओ ना फटाफट। सर अब यहां पर आप इसको क्लॉज बोलेंगे लेकिन डायरेक्ट सेक्शन 2 क्लॉज डी नहीं। हालांकि अगर आप CA Foundation की पुरानी अगर आप बुक उठाकर देखोगे तो उसमें एलएलपी में सेक्शन 2 क्लॉज डी लिखा हुआ है, which is absolutely wrong. It should be section 2 sub section 1 clause D. Sir अब यहां सब सेक्शन 1 क्यों है? क्योंकि आप अगर ध्यान से देखेंगे तो यहां सेक्शन 2 चालू होने के बाद तुरंत एक नंबर आ गया 1, और उसके बाद लिखा है in this act unless and otherwise agreed. तो पहले सबसे पहले नंबर आ गया 1 एंड देयरफॉर ये बन गया सबसेक्शन, और इसके नीचे ए जो है ये बन गया क्लॉज, और ये क्लॉज के नीचे जो if individual if body corporate जो लिखा है ना, ये बन गए सब क्लॉजेस।
एंड देयरफॉर ये जो बॉडी कॉर्पोरेट है इसका एड्रेस टू डी नहीं रहेगा, टू वन डी रहेगा। सोचो इंस्टीट्यूट ने मॉड्यूल में फाउंडेशन के सब ये two A two B two C two D कर दिया। तो बहुत सी जगह पे ओवरलुकिंग होता है, और जो टेक्निकली स्ट्रांग रहते हैं और अच्छे से पढ़ते पढ़ाते हैं ना, उनको फिर वो ना दिल में दुखता है। तो भाई आप लोग पूरे मेरे क्लास में कभी भी मुझसे क्वेरी पूछते वक्त कभी भी ये मिस्टेक कभी मत कर देना। मेरे को ये नहीं चाहिए कि आप ऐसा लिखो सर 87 1 आई बी बता दो, ये गलत है, ये गलत है, दिस इज रॉन्ग। ये ऐसा ही होना चाहिए। हर क्लॉज, हर सब क्लॉज, हर सब सेक्शन अलग अलग ब्रैकेट में होना चाहिए, अदरवाइज एड्रेस चेंज हो जाएगा। समझना मेरी बात, ठीक है, याद रखेंगे। Sir what's the logic behind this? Logic is very simple. अगर आप कोर्ट में केस लड़ रहे हो एंड अगर आप किसी एक बहुत बड़े एक्ट के किसी एक पार्ट के लिए केस लड़ रहे हो, आप कैसे आगे वाले व्यक्ति को बताएंगे कि आप कौन से पार्ट की बात कर रहे हो? लॉ में कहां लिखा है कि ये करना अलाउड है, ये करना अलाउड नहीं है, उस एक लाइन का एड्रेस कैसे बताओगे? एंड देयरफॉर, और लॉ तो हजारों पेजेस का हो सकता है, तो उन हजारों पन्नों में आप जिसकी बात कर रहे हो वो पन्ना ढूंढने और वो सेंटेंस ढूंढने में वक्त ना लगे और वक्त जाया ना हो, इसलिए हमने हर एक पैरा, हर एक लाइन को ब्रेक डाउन कर दिया है सेक्शंस। फिर पहले तो हमने क्या किया, एक्चुअली सेक्शंस नहीं, मैं आपको बताता हूं, आप यहां पर देखो, सुनो आज ये भी बता देता हूं, अच्छा सवाल है। सबसे पहले हमारे पास था एक्ट, यानी कि मैं बोल सकता हूं इसमें complete list of all the law है, करेक्ट। अभी कंप्लीट लिस्ट को हमने क्या कर दिया, पहले ब्रेक कर दिया चैप्टर्स में, चैप्टर 1 2 3 4 5 6 7, ठीक है। अब बाद में इन चैप्टर्स को हमने ब्रेक कर दिया सेक्शंस में, देखो दिख रहा है। अब एक्ट के अंदर मल्टीपल चैप्टर्स है, मल्टीपल चैप्टर्स के अंदर मल्टीपल सेक्शंस है। फिर हमने सेक्शंस को ब्रेक कर दिया, तो अगर आप इसका लिस्ट बना ही रहे हो तो ऐसा ब्रेकेज आता है, मैं आपको बताता हूं, ठीक है। एक्ट को ब्रेक करके हमने चैप्टर्स बनाए, चैप्टर्स को ब्रेक करके हमने सेक्शंस बनाए, सेक्शंस को ब्रेक करके हमने सब सेक्शंस बनाए, सब सेक्शंस को ब्रेक करके हमने क्लॉजेस बनाए, क्लॉजेस को ब्रेक करके हमने सब क्लॉजेस बनाए। अभी खत्म नहीं हुआ है, अभी भी प्रोविजंस है, इलस्ट्रेशंस है, एक्सप्लेनेशंस है, मार्जिनल नोट्स है, हेडिंग्स है, बहुत सारी चीजें हैं, प्रियम्बल है जिसकी हम बात करेंगे। ये हम एक बेसिक हायरार्की समझ रहे हैं कि लॉ पढ़ते कैसे हैं, और इसीलिए कोई भी एड्रेस देते वक्त हम क्या कहते हैं, sub clause 1 of clause 2 of subsection 1 of section 4 of the Companies Act, of the Negotiable Instrument Act, of the you know General Clauses Act, of the Foreign Exchange Management Act.
इस तरह से हम उस पर्टिकुलर लाइन का एड्रेस बनाते हैं। तो आइडेंटिफिकेशन एंड मैनेजेबिलिटी के लिए ये सारी चीजें करी गई, ठीक है। चलिए अब आप देखेंगे कि यहां पर चैप्टर के नीचे लिखा है प्रिलिमिनरी, ये क्या है सर? हाँ जी, इसे कहते हैं चैप्टर हेडिंग। इसमें आप बता रहे हैं कि हम इस चैप्टर में किस बारे में बात करेंगे, तो इस चैप्टर में प्रिलिमिनरी की बात करेंगे। अगला जो चैप्टर आएगा उस चैप्टर में हम incorporation of a company and matters incidental thereto के बारे में बात करेंगे। तो एक बात बताना, यहाँ पे डिपॉजिट्स के बारे में कोई सेक्शन मिलेगा क्या आपको इस चैप्टर में? ऑडिटर के बारे में, अकाउंट्स के बारे में मिलेगा सर? नहीं, it has nothing to do with incorporation. अच्छा, फिर इसके बाद आपने बोला prospectus and allotment of securities, तो इसमें मैनेजमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन रिलेटेड कुछ रहेगा, पेमेंट ऑफ डिविडेंड रिलेटेड कुछ बात रहेगी इसमें? फिर प्रोस्पेक्टस, अलॉटमेंट ऑफ सर नहीं। जो चैप्टर हमने बोला ना कि ये इसका चैप्टर है और ये चैप्टर हेडिंग है, तो जो हेडिंग दे रहे हैं उस हेडिंग के रिलेटेड ही सेक्शंस रहेंगे ना नीचे सर, अपने मन से थोड़े ना कुछ भी लिख देंगे, करेक्ट। नेक्स्ट, अब इसके बाद हम लोग, अब देखो यहां पर कभी-कभी चैप्टर्स को भी पार्ट्स में डिवाइड होता है, चैप्टर्स हेडिंग के बाद पार्ट्स होते हैं और पार्ट्स के अंदर सेक्शंस होते हैं, सोचो, ठीक है। यानी अब देखो एक नया हायरार्की यहाँ पे मिल गया, एक्ट के बाद पार्ट्स और पार्ट्स के बाद चैप्टर्स, ये भी पॉसिबल, ठीक है। ये चैप्टर, सॉरी एक्ट के बाद नहीं, यहाँ पे चैप्टर के बाद पार्ट्स और फिर पार्ट्स के अंदर सेक्शन, एक और हायरार्की मिल गई। तो ये इजी आइडेंटिफिकेशन के लिए और कुछ नहीं। चलो ठीक है, अब इसके अलावा हर चैप्टर और उसकी हेडिंग हो गई, फिर सेक्शंस आ गए, सब सेक्शंस आ गए। अब सेक्शंस के अंदर बता दो, रुको, देखो 470 सेक्शन है, आपको दिखेंगे यहाँ पे 470 सेक्शन। उसके बाद कुछ शेड्यूल्स भी दिए गए, शेड्यूल्स के बारे में हम बात करेंगे। अब आप देखेंगे ये एक्ट के नाम के बाद एक्ट नंबर है, आइडेंटिफाई कौन सा, तो 2013 का एक्ट नंबर 18 है, कंपनीज एक्ट, ठीक है। ये डेट जब ये एक्ट बना, और ऑफ कोर्स उसका इंप्लीमेंटेशन के लिए ऑफिशियल गैजेट की डेट देखनी पड़ती है कि कब से ये एक्ट एप्लीकेबल हो गया। अब आप देख रहे हैं यहाँ पे एक लाइन लिखा हुआ है, आप कोई भी एक्ट ओपन करो, कोई भी एक्ट, आपको यहां पर एक्ट के जस्ट नीचे एक लाइन दिखेगा, इसे हम कहते हैं प्रीएम्बल।
सर आप ये सब क्यों पढ़ा रहे हो? ये मैं आपको फाउंडेशन में पढ़ाता था और मैं इंटर में भी पढ़ाता हूँ। लॉ और को समझ लो, आप उस चीज को समझो जिसको पढ़ने के लिए इतनी बड़ी कसम आप खा रहे हो। Know what you are studying and then it will create interest in your mind. ठीक है, डायरेक्टली स्टार्ट कर दिया फिर कोई मतलब नहीं है। ठीक है, प्रियम्बल, प्रियम्बल में लिख रहा है an act to consolidate and amend the laws relating to company. Sir basically preamble आपको बताता है what was the object behind making this act, why do we need Companies Act. चलो why do we need LLP Act, मैंने पूछ लिया एलएलपी एक्ट से, भैया आप क्यों बने हो? तो यहां पर कहता है an act to make the provisions for formation and regulation of LLPs and for matters connected therewith and incidental thereto. आप मुझे एक्ट बताओ, मैं आपको हर एक्ट का ऐसा लॉजिक बता सकता हूं, हर एक्ट का। आप बोलो कौन सा एक्ट आपको चाहिए। ये देखो यहां पर बहुत सारे एक्ट्स एंड रूल्स आपको मिल जाएंगे। आप मुझे बोलो बस कौन सा एक्ट, कंपटीशन एक्ट जानना चाहते हो, चलो कंपनी कंपटीशन एक्ट दिखा देता हूं। ठीक है, आ जाओ दिखा दूंगा। यहाँ पे डाउनलोड की बटन है, कंप्लीट एक्ट, हाँ हाँ ये देखो कंपटीशन एक्ट से मैंने पूछा कि भैया कहना क्या चाहते हो, तो उसने कहा इतनी बड़ी बात कही, an act to provide keeping in view of the economic development फलाना ढिमका, है ना। अब आप पढ़ सकते हो, मैंने आपको मैंने आपको just I wanted to give you an example. हर एक्ट एक ऑब्जेक्ट के साथ बनाया जाता है, एक रीजन होता है उस एक्ट को बनाने का, और वो रीजन जितने शॉर्ट पॉसिबल वे में पॉसिबल है प्रियम्बल के अंदर लिखा जाता है, एक्ट के फेस पे लिखा जाता है कि ये एक्ट क्यों बनाया गया है, किस उद्देश्य से बनाया गया। आप दुनिया का कोई भी एक्ट उठाकर देख लो, आपको प्रियम्बल वहां पर मिल जाएगा। चलिए अब इसके बाद आते हैं सेक्शंस। सेक्शंस के अंदर मैंने आपको बताया सब सेक्शन, क्लॉजेस, ये सब पढ़ा दिया। अब आपको मैंने एक्ट पढ़ना सिखा दिया। इसके अलावा एक्ट के अंदर बहुत सारी चीजें होती है, जैसे कि ये देखो, यह है मार्जिन नोट्स, दिख रहे कौन से अमेंडमेंट कब आए उस सब के बारे में। अब उसके अलावा होते हैं प्रोविजोज। अब मैं आपको वो भी दिखा देता हूं। ये देखो, दिख रहा है, थोड़ा जूम कर रहा हूं, देखना। यहां पे एक फाइनेंशियल ईयर का डेफिनेशन दिया हुआ है, ठीक है, दिख रहा है फाइनेंशियल। ये आपके अभी जो हम चैप्टर पढ़ना स्टार्ट करेंगे ना उसके अंदर है, ये हमारे syllabus के अंदर आ चुके हैं हम लोग। हाँ, ये मत सोचना कि मैं अभी भी घुमा रहा हूं, syllabus के अंदर हम आ चुके हैं। फाइनेंशियल ईयर का डेफिनेशन दिया है। बाद में पूरा डेफिनेशन बोलने के बाद क्या बोल देते पता है, प्रोवाइडेड दैट। अभी प्रोवाइडेड दैट बोल तो क्या है, इसे हम प्रोविजो कहते हैं। प्रोविजोज एक्चुअली एक एक्सेप्शन क्रिएट करते हैं। क्या करते हैं, एक्सेप्शन क्रिएट करते हैं। मैं आपको एक छोटा उदाहरण दूं।
No one will be allowed to leave the class. This is law. I've just made a law. No one is allowed to leave this class, provided that if it is a medical emergency, then one can leave. आया लॉजिक? क्या बोला मैंने? मैंने पहले एक लॉ बनाया कि भाई ये है लॉ, लेकिन मैंने तुरंत आपको उसके नीचे एक एक्सेप्शन दे दिया कि अगर ऐसी सिचुएशन है तो फिर ये लॉ नहीं लगेगा। That means I have created an exception to the law. अब मेडिकल इमरजेंसी वाले को टेंशन लेने की जरूरत नहीं, वो डायरेक्ट लीव कर सकता है। When on the other hand others who do not have medical emergency, they can't leave. समझ रहे हो? तो that is the power of provisos, exceptions. फिर आता है इलस्ट्रेशंस, जो आपको लॉ समझाने में मदद करते हैं। एक्सप्लेनेशंस, जो लॉ के अंदर दिए गए वर्ड्स का क्लियर डेफिनेशन और मीनिंग आपको दिखा बताते हैं ताकि आप कंफ्यूज ना हो और आप अपने मन से कुछ और एज्यूम ना कर लो। तो ये सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए हमें लॉ पढ़ना है। अब हमें सिर्फ ये एक्ट नहीं पढ़ना। अब आपको मैं एक और मजेदार बात बताता हूँ, ठीक है। ये सारी बातें आप लोग अगर ध्यान रखेंगे तो आप ही का फायदा है, मैं बार बार बता रहा हूँ, ये आप ही के लिए मैं बता रहा हूँ, ठीक है, ध्यान से देखना। जब भी आप कोई एक्ट देखो, ठीक है, से फॉर एग्जाम्पल हम लोगों ने अभी कंपनीज एक्ट देखा। अब कंपनीज एक्ट के अंदर आपको चैप्टर दिख रहा है preliminary, incorporation, prospectus, share capital, deposits, charges, management, declaration and payment of dividend accounts, right. At least आज आपको अपना syllabus तो याद होना चाहिए, मेरे को ऐसा मिनिमम लगता है कंपनीज एक्ट का। तो सर इन एक्ट्स ने तो पार्लियामेंट के थ्रू, आपको पता है ना एक्ट कैसे बनता है? एवरीवन श्योर? पक्का पक्का प्रॉमिस? ओके, अगर नहीं पता बोल देना, बता दूंगा। <laughs> I don't know, मैं बहुत मीम देख रहा हूं आजकल, ऐसा फील हो रहा है मेरे को। चलो तो भाई ये एक्ट पार्लियामेंट के थ्रू, प्रोसेस के थ्रू बने हुए एक ढांचा है जो कहता है ये करना है, वो करना है, ऐसे करना है, वैसे करना है। अब वो एक्चुअली एक्ट को पूरा करने के लिए जो रूल्स लगते हैं, जो बेसिक स्टेप्स लगते हैं, अब एक्ट तो बोल दिया कि आपको ए लोकेशन से बी लोकेशन जाना है, अब ये ए लोकेशन से बी लोकेशन कैसे जाने का, ये कौन बताता है? ये आपको रूल्स बताते हैं। और जब आप रूल्स देखोगे कंपनीज एक्ट के, अगर आप रूल्स देखोगे, देखना हर चीज अपने अपन डेफिनेशन पढ़ने वाले, ये रहा डेफिनेशन के रूल्स। आप बोलो आप इनकॉर्पोरेशन पढ़ने वाले हो, ये रहा इनकॉर्पोरेशन रूल्स। आप prospectus and allotment of securities पढ़ने वाले हो, ये रहे उसके रूल्स। अब आप जितने भी चैप्टर्स देखोगे ना, ये देखो share capital, debenture, deposit, charges, management, administration, देखो डिविडेंड, देखो अकाउंट, अभी ऑडिट भी आएगा, देखो audit, CSR, audit and auditors, दिख रहा है। जितने भी हम लोग एक्ट्स सेक्शंस पढ़ने वाले हैं उन सभी सेक्शंस के रूल्स जो है रिस्पेक्टिव, कि भाई इस सेक्शन में बताई गई चीजें हमें कैसे करनी है, वो करने के जो रूल्स है वो हमें दिए हुए। अब यहां पर देखो फॉरेन कंपनीज के रूल्स दिख रहा है 22 वाला, ये भी चैप्टर हमारे इसमें है और ये रूल्स भी हमें आ गए। तो केवल एक्ट पढ़ लेने से काम नहीं होगा। एक्ट तो आपको ब्रॉड ओवरव्यू बताता है। एक्ट आपको बोलेगा कि विद इन थर्टी डेज आरओसी को इन्फॉर्म कर दो। अरे भैया कैसे इन्फॉर्म करे, आरओसी को फोन करूं, उसके घर पे जाऊं, कैसे करूं इन्फॉर्म? तो बोलता भैया रूल्स भी तो दे रखे ना, रूल्स जाके पढ़ लो, एज मे बी प्रिस्क्राइब्ड। अब जब मैं रूल्स में जाता हूं तो मुझे पता चलता है मुझे एमसीए की वेबसाइट पे जाना है, एक फॉर्म डाउनलोड करना है, वो फॉर्म फिल करना है, इतने डेज में करना है, इतनी फीस भरना है और उसके बाद सबमिट करना है, तो वो आरओसी तक जाएगा। तो एक्ट आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है ये बताता है। अब वो कैसे करना है एक्चुअली या क्या, क्या नहीं करना है, ये इसके लिए आपको उसके रूल्स पढ़ने पड़ते हैं। और उतने में भी लॉ पूरा खत्म नहीं होता, नहीं उतने में भी लॉ खत्म नहीं होता। चलो आपने एक्ट पढ़ लिया, ये आपको बोलता है व्हाट, आपने उसके रूल्स पढ़ लिए, वो आपको बताता है हाउ। लेकिन अभी भी मैटर अगर क्लियर नहीं है तो हमारे पास है notifications, circulars, judgments, foreign judgments, ये हमको एडिशनली देखने। तो जब आप एक्ट, उसके रूल्स, उसके लिए दिए गए ऑफिशियल गैजेट के नोटिफिकेशंस, सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा भेजे गए सर्कुलर्स और हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट द्वारा दिए गए जजमेंट्स, इन सभी चीजों को पढ़ के जब समझते हो ना बेटा, तब आपको एक लॉ समझ में आता है। इतना आसान नहीं है, इसे आसान हम बनाएंगे जरूर, मगर इतना आसान नहीं है। अब आप समझ रहे हो? हाँ, of course, very good. Case studies, तो बेटा जजमेंट्स के अंदर when I say judgments, तो case studies are usually made out of judgments. ठीक है, मैंने अलग से नहीं लिखा, बट हाँ आई अंडरस्टैंड कि कुछ इलस्ट्रेशंस भी दिए होते हैं कुछ एक्सप्लेनेशंस या एग्जाम्पल्स भी दिए होते हैं, बट ये पार्ट ऑफ एक्ट या रूल्स ही रहेंगे जो आपको और फॉलो करने पड़ते हैं। बट मैंने अलग से नहीं बोला बिकॉज वो रूल्स के अंदर, एक्ट के अंदर बेसिकली कवर हो जाते हैं। केस लॉ की जो आप बात कर रहे हो वो बेटा जजमेंट में कवर हो गए। ये सब कुछ पढ़ने का और उसके बाद आपको एक लॉ समझ में आता है और फिर आप उस लॉ को एक्चुअली किसी क्लाइंट को समझा सकते हो। इतना आसान नहीं है उस चार्टर्ड अकाउंटेंट के चेयर पे बैठकर जजमेंट देना। Need to have so much knowledge about each and every law to be able to tell something to a client. And that's why no other professional has this much knowledge or capacity but one. केवल पूरे भारत में एक प्रोफेशनल है जो ये लेवल का अंडरस्टैंडिंग और ये लेवल का नॉलेज लेकर एक चेयर पे बैठा रहता है। और प्रोफेशनल कौन है? चैट में, कमेंट में, हर जगह आग लगा के लिख दो। पूरे दुनिया को पता होना चाहिए कि एक साइन की कीमत क्या होती है और वो कीमत कैसे बनती है। क्या करते हैं चार्टर्ड अकाउंटेंट? कौन होता है चार्टर्ड अकाउंटेंट? क्यों बनूं मैं सीए? क्यों यहां पे बैठा अजीत सीए अजीत बनने आया है? क्यों यहां बैठा ऋषि श्रीवास्तव सीए ऋषि श्रीवास्तव बनने आया है? पूछो अपने आप से। जब आप रूम में as a chartered accountant enter करते हो और लोग अगर खड़े हो जाते हैं ना आपके रिस्पेक्ट में, वो आपकी नहीं, आपके दिमाग में बसे इस नॉलेज और विजडम की रिस्पेक्ट कर रहे हैं। और वो जानते हैं कितना खून पसीना एक करके, कितनी शादियां, कितने फंक्शंस, कितने बर्थडे, कितने दिवाली, कितने ईद और कितने ही हमारे त्योहारों को त्याग कर उसके बाद ये नॉलेज हासिल किया। वो गिफ्ट, वो नॉलेज सबको दिखता है, उसको पाने के लिए जो सेक्रीफाइसेस आप करते हो ना, वो सिर्फ अंदर हमें पता होता है और वो आपको एक दर्जा प्रदान करते है। It is not just a letter, it's a life that we live. तो एक बार जल्दी से अपने अपने लाइफ में और अपने अपने नामों में सीए ऐड करके दिखाओ, क्या गोल लेकर इस क्लास में आए थे। और जब भी बोर हो, जब भी लगे कि सर नींद आ रही है, जब भी लगे सर भूख लगी है, मुझे परेशानी हो रही है, ये सोचो, ये देखो और अपने भविष्य की ओर देखो। ये करने आए हैं सर आप, मजाक करने नहीं आए, कंचे खेलने नहीं बैठे यहाँ पे। भूख, प्यास, नींद, दुख, दर्द, पीड़ा, तकलीफ को साइड रख के अगर यहां बैठ के आप मुझे देख रहे हो तो क्यों देख रहे हो? लिखो।
यस, लिखो हमारे को इधर भी देखना, बस मेरे को बताओ आज नहीं कौन, मेरे को आज समझ में आ जाएगा कौन यहाँ पे टाइम पास के लिए और कौन यहाँ पे सच में कुछ हासिल करने के लिए। कम ऑन चैट में लिखो भाई, क्या बनने आए हो? मुस्कान सिंह सीए मुस्कान बनने आई है, CA Priya, CA Aryan, CA Rajiv, CA Srinjoy, ये बनने आए हैं। यस, ये हुई ना बात। सीए सतीश, सीए प्रिया, ये बनने आए हैं, ये हुई ना बात। अब आ रही है नींद। यस, सीए श्रीतम, सीए अलीशा, सीए निकिता, ये हुई ना बात। अब आ रहा है नींद, दर्द, तकलीफ, दुख हो रहा है कुछ, उड़ गया ना। तो अब finally we are going to, देखो ऐसा मत समझना कि मैंने अभी तक टेक्स्ट नहीं पढ़ा है मतलब चैप्टर शुरू नहीं हुआ। मैंने आपको बहुत सारी बातें बता दी, मैंने आपको बातों ही बातों में बता दिया 29 अगस्त को ऑनरेबल प्रेसिडेंट ने हमें असेंट दिया था, और मैंने कहाँ बताया आपको ये चीज सर, जब आपने बेयर एक्ट हमें दिखाया ना, आपने जाने अनजाने में हमें वो डेट दिखाई और आपने अंडरलाइन भी की, तब हमें नहीं समझ रहा था कि आप हमें क्या बता रहे हो। हमें लग रहा था कि सर आप इधर उधर की बातें करके आज के 2 घंटे कंप्लीट करने के लिए आए हो, लेकिन अब समझ में आया कि आप जो हमें बताना चाहते हो वही चीजें थ्योरेटिकली हमारे किताब में लिखी है, और वही थ्योरेटिकल किता-, किताबों को प्रैक्टिकल अप्रोच देने के लिए आप आए हो। ऑफिशियल गैजेट में 30 अगस्त को ये हो गया था प्रिंट। सर आपने हमें मजाक मजाक में बता दिया 470 सेक्शंस है, आपने मजाक मजाक में बता दिया 7 शेड्यूल्स है, हमें लॉ भी वही बताने की कोशिश करें, हमारी किताब भी वही बता रही है। देयर आर 29 चैप्टर्स, हमें यही बताया जा रहा है। तो हम लोग अभी तक कुछ अलग नहीं, वही पढ़ रहे थे। तो कंपनी क्या है? It's an are incorporated association with an, which is an artificial person having a separate legal entity with perpetual succession common seal. ये कुछ नहीं तो फीचर्स ऑफ कंपनी है। एक्चुअल कंपनी की डेफिनेशन सेक्शन 2 क्लॉज 20 के अंदर दी गई है। What do you mean by company? Company means a company incorporated in India, अरे company incorporated under this act और under any previous company law. सन 1850 से हमारे देश में कंपनीज एक्ट है, जो कि ब्रिटिश कंपनी लॉ पे बना था। जैसे जैसे ब्रिटिश कंपनी लॉ आगे बढ़ा, इंडिया में हमने अलग-अलग नए-नए कंपनीज एक्ट लाते रहे, लेकिन 2013 में एक्चुअली हमने एक अपना खुद का कंपनीज एक्ट बनाया, which was not based on any British law but which was based on our own previous Companies Act 1956 and market and our own economy. और वो एक्ट था companies act 2013, made applicable from 1st of April 2014. Part by part ये हुआ।
सर ये एक्ट कहां कहां तक अप्लाई होता है? Sir this act applies to whole of India. इस एक्ट का नाम है companies act. This applies to whole of India including including the state of Jammu and Kashmir. Sir why is this written everywhere? हमने बहुत एक्ट में देखा है, जब आप कह रहे हो whole of India, why do laws and books and authors keeps on uh, clarifying that J&K is also? Because अभी से कुछ सालों पहले तक, इनफैक्ट मैं आपको फ्रैंकली कहूँ तो 2018-19 तक J&K पे बहुत सारे लॉज हमारे नहीं लगते थे। जब J&K रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट आया उसके बाद J&K को ऑफिशियली इंडिया के अंदर इंक्लूड कर लिया गया और देयरफॉर इंडिया के सारे लॉज J&K में भी अब लगने लग गए। कुछ लोग आज भी ये चीज स्पेसिफाई कर रहे हैं बिकॉज पहले हर लॉ में लिखा होता था excluding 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 J&K, excluding J&K, excluding J&K। अब पता नहीं उनको गर्व हो रहा है या क्या हो रहा है, अब हर जगह पे बोलते हैं इंक्लूडिंग J&K, इंक्लूडिंग। तो बेसिकली आप कुछ नहीं कहोगे तो भी हम अज्यूम करेंगे कि J&K पे भी लग रहा है। गोइंग फॉरवर्ड आपको ये लाइन अब दिखना बंद हो जाएगी। आज से कुछ सालों में whole of India will be written everywhere, it will not be specifically mentioned including J&K। वो कुछ दिन अडेप्ट करने के लिए लगते हैं ना, वो अभी चल रहा है। एक दो चार साल बाद आपको धीरे धीरे ये लाइन हटते दिख जाएगी, ये मेरी दूरदृष्टि कहती है। चलो सर, इसका डेट ऑफ कमेंसमेंट मैंने आपको बताया एक अप्रैल 2014, बट धीरे धीरे कुछ कुछ सेक्शंस करके इन्होंने हमने अप्लाई किया। सर ये कंपनीज एक्ट किस किस पे अप्लाई होता है? तो बेटा ये अप्लाई होता है पहले तो सारे कंपनीज पे, वो कंपनीज चाहे इस एक्ट के अंदर बने हो यानी कंपनीज एक्ट 2013 के अंदर बने हो, या वो किसी भी प्रीवियस कंपनी लॉ के अंदर बने हो। अब वो 1850 से लेकर प्रीवियस कंपनी लॉ तो 1850 से लेकर 1956 तक के, फिर 1956 के बाद डायरेक्ट 2013 आया, ठीक है। तो आप चाहे कंपनीज एक्ट 2013 में बने हो या आप प्रीवियस किसी कंपनीज एक्ट के अंदर बने हो 1850 से लेकर 1956 तक, तो भी आप हमारे लिए कंपनीज है और आपके ऊपर कंपनीज एक्ट 2013 अप्लाई होगा। इतना ही नहीं, जो इंश्योरेंस कंपनीज है, बैंकिंग कंपनीज है या इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन एंड मेकिंग वाली कंपनीज है, उन कंपनीज के ऊपर भी कंपनीज एक्ट लगेगा। मगर सर इंश्योरेंस कंपनीज के लिए तो आईआरडीए है ना, insurance regulatory and development authority act, उनका तो इंश्योरेंस एक्ट 1938 भी है। एंड सिमिलरली सर बैंकिंग का भी बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 है, और सर इलेक्ट्रिसिटी कंपनी का भी एक्ट है 2003 इलेक्ट्रिसिटी एक्ट। जब इन लोगों के स्पेशल, इनके अपने अपने स्पेशलाइज्ड एक्ट बने हुए हैं, then why do we need to apply Companies Act on them as well?
हाँ हट गया, यस 317, हाँ हट गया, यस यस। सर सीधी सीधी 100 बात की एक बात बताओ, 100 बात की एक बात, अगर इनके जो स्पेसिफिक बने हुए एक्ट है, इनके जो स्पेसिफिक बने हुए एक्ट्स है, वो अगर स्पेसिफिक एक्ट, वो स्पेसिफिक एक्ट अगर उनको कह रहे कि ऐसा ऐसा करो, तो ये इंश्योरेंस कंपनीज, बैंकिंग कंपनीज और इलेक्ट्रिसिटी कंपनी को अपने स्पेसिफिक एक्ट को फॉलो करना है। जहां इनके स्पेसिफिक एक्ट साइलेंट है वहां कंपनीज एक्ट वायलेंट हो जाएगा। जिस चीज के बारे में इनके स्पेसिफिक एक्ट में डिटेल में स्पेसिफिक में कुछ दिया हुआ नहीं है, वहां हम लोग कंपनीज एक्ट को फॉलो कर लेंगे। एंड सर क्या होगा अगर कंपनीज एक्ट इनको राइट जाने कहे और इनके पर्सनल एक्ट्स इनको स्पेसिफिक एक्ट्स इनको लेफ्ट जाने कहे, तो ये तो कंपनीज कंफ्यूज हो जाएंगे किसका सुनूं। तो वो भी टेंशन मत लेना, वो वो भी टेंशन हमने आपका सॉल्व कर दिया है। कंपनीज एक्ट कहता है कि if there is something contradictory in Companies Act as oppose to your specific act, then you follow your specific act. Why? Because those acts are made specifically for your incorporation and maintenance and management. तो जो वो कह रहे हैं आप उनको सुनो। If it is contradicting with us, हमें इग्नोर कर दो और उनकी बात सुनो। बट जहां वो साइलेंट है और हम आपको निर्देश दे रहे हैं, then you have to listen to us as well. And therefore we have applied Companies Act to insurance companies, banking companies and electricity companies as well, provided as far as the regulations are not in contradiction with their specific act. समझ में आया? Specific act will always prevail over general. Sir फिर companies governed by special acts होते हैं, है ना? तो स्पेशल एक्ट्स के तहत अगर आपकी कोई कंपनी बनी है तो फॉर एग्जांपल LIC, LIC act के अंदर बनी है, आप उसको फॉलो कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जहां वो एक्ट साइलेंट हो गया, आप कंपनीज एक्ट वायलेंट हो जाएगा, हमारी बात सुन लेना। अगर हमारी कोई प्रोविजन आपके स्पेशल एक्ट के प्रोविजन से कॉन्ट्राडिक्ट करती है तो आप स्पेशल एक्ट को फॉलो करना, हमें इग्नोर कर देना। And finally body corporate, body corporate जिसको सेंट्रल गवर्नमेंट स्पेसिफिकली नोटिफाई करे, जैसे कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने FCI that is Food Corporation of India को नोटिफाई कर रखा है, NHAI National Highway Authority of India को नोटिफाई करके रखा है। तो इन कंपनीज को भी, इन ऑर्गेनाइजेशंस को भी हम लोग ने बॉडी कॉर्पोरेट को भी हम लोगों ने कंपनीज एक्ट एप्लीकेबल कर दिया। तो एक बार ही देख लेना किस किस को कंपनीज एक्ट अप्लाई होता है, जल्दी से बता देना किस किस पे कंपनीज एक्ट अप्लाई होता है फटाफट। यस ऋषि, जल्दी बोलो।
Sir, companies under this act और under any previous company law, insurance, banking, electricity, companies formed under special act and body corporate notified by CG, example FCI, NHAI। फटाफट बोलो एक बारी सब लोग। चलो कोई हाथ रेस करेगा, किसी को बात करना है? जल्दी जल्दी। सर हमने सब्सक्रिप्शन ले लिया। Hi Kartik, welcome to the class भाई, बहुत अच्छा लगा देख के। किसी को बात करना हो तो हाथ रेस कर देना। राजीव अकेला ही बात कर रहा है भाई, क्या हो गया? निधि, प्रिया, आर्यन, आदित्य, एक और आर्यन, अच्छा दो आर्यन है क्या यहाँ? अच्छा आर्यन कुमार और आर्यन श्रीवास्तव। मंतशा आपको बात करना था शायद। हाँ जी, दोनों आर्यन ने हाथ रेस कर दिए। पहले आर्यन कुमार से बात कर लेते हैं। Hello Aryan, good afternoon bro.
Good afternoon sir.
क्या हो गया तुम्हारा आवाज़ क्यों ऐसे आ रहा है? हाँ जी,
Audio clear नहीं है।
नहीं बहुत डिस्टर्ब हो रहा है ऑडियो। अभी बोलो, बोल के देखो।
सर एक बार
हाँ हाँ ठीक है ठीक है, करते हैं। कवरेज, कवरेज का इशू होगा, सही है। चलो हेलो, हाय आर्यन, कैसे हो बेटा? Good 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 morning.
Afternoon sir.
Good afternoon हो गया क्या? अरे मैं तो अच्छा, हाँ गुड आफ्टरनून ब्रो, क्या हाल है?
एकदम बढ़िया है।
बढ़िया है, अच्छा लग रहा है।
आप कैसे हैं?
और अ, क्या कभी कभी लिया तुमने मैच?
सर मैंने परसों
परसों ही कर लिया? अरे गजब भाई, डे वन पे ही मतलब आग लगा दिए थे क्या?
फोर्टीन आपने मतलब कि लास्ट क्लास ली थी तो हम बहुत क्लासेस अटेंड।
हाँ <laughs> आई नो यार, I know lot of message were coming and हम लोग भी ऐसे थे, हम लोग भी ईगरली वेट कर रहे थे बिकॉज हम लोग एनीवेज लेट थे, बट कवर करेंगे हम लोग, इसलिए हम लोग संडेज को भी क्लास ले रहे हैं।
यस
We will cover up, we will do all the things that are required because अब आपसे ज़्यादा ना हमारा ए आई आर का मोटो है, समझ रहे हो?
यस सर।
तो करेंगे, मचाएंगे भाई। और प्लेट प्लेटफॉर्म अच्छा लग रहा है,
हाँ डेफिनेटली सर। सर एकदम बढ़िया।
बढ़िया लग रहा है। अभी तो पोल वोल कुछ लिए नहीं है, अब जो थोड़े कंसेप्ट पढ़ाएंगे ना तो फिर पोल्स एंड ऑल भी स्टार्ट करेंगे,
Yes sir definitely.
है ना। चलेगा Aryan, thank you so much for joining in, God bless you and I hope you are enjoying the classes.
Thank you so much. Yes.
Thank you. Wow, चलिए फिर से करेंगे हम लोग वार्तालाप। यहाँ पर भी मैं देख लेता हूँ कौन कौन है। बहुत अच्छे बच्चों ने यहाँ पे आंसर, आंसर देना भी स्टार्ट कर दिया है।
Thank you so much, बिल्कुल thank you so much wild nepo Minachi, खतरनाक, अ, नाम है भाई। <laughs> बहुत अच्छे Hiba Sharif, प्राउड ऑफ यू बेटा, proud of you, God bless you, amazing. तो चलिए सर, एक सवाल मेरे दिमाग में ना कई बार आता है कि कंपनी हमारी इंडियन सिटीजन होती है क्या? क्या लगता है आपको, क्या कंपनी कहीं की सिटीजन हो सकती है? हाय विवेक, बोलो फटाफट। Sir technically a company is an artificial legal person, right? ये बात तो याद है ना आपको, सेपरेट लीगल एंटिटी है ना, आ, क्या perpetual succession, limited liability, artificial judicial person, common seal. I hope कि आप फीचर्स ऑफ कंपनी नहीं भूले हो भाई। I know that a company is a separate legal entity, but it can not be a citizen under the constitution of India. ना हमारे देश का संविधान, ना हमारे देश का सिटीजनशिप एक्ट 1955 ये प्रोवाइड करता है कि किसी आर्टिफिशियल पर्सन या बॉडी कॉर्पोरेट या, अ, ऑर्गेनाइजेशन को सिटीजनशिप दी जाए। बट हाँ, हम लोग उनको एज सच सिटीजन तो नहीं बोल सकते, बट उन कंपनीज को चलाने वाले और कंट्रोल करने वाले लोग कहाँ हैं, उन लोगों का सिटीजनशिप देखकर कंपनी को फ्रेंड या फो हम डिसाइड कर सकते हैं। अगर आपने देखा होगा, अगर आपको याद होगा, कॉर्पोरेट विल के, लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट विल के 5 केसेस में से पहला केस क्या था बताइए? 5 केसेस ऑफ कॉर्पोरेट, देखता हूं किसको आज याद है। चलो, to determine the character of the company, to prevent tax evasion, to prevent any legal obligation, creation of subsidiaries and company form for unlawful purposes. सबसे पहला पॉइंट था कि ये जानने कि ये कंपनी हमारी दोस्त है या दुश्मन, हम कंपनी किनके कंट्रोल में है उन लोगों की सिटीजनशिप देख सकते हैं। बट कंपनी पर से कैन नॉट बी रेसिडेंट और नॉन रेसिडेंट और इंडियन और फॉरेनर। तो it is established through judicial decisions. मैंने आपको कहा था ना, देखो एक्ट नहीं, रूल्स नहीं, सर्कुलर नहीं, नोटिफिकेशन नहीं, जुडिशियल डिसीजंस। मैंने कहा ना जजमेंट्स को भी पढ़ना है, हमारे, हमारे दिमाग में रखना है that the company cannot be a citizen, yet it has nationality, it has a domicile and it also has a residence, usually उसका रजिस्टर्ड ऑफिस।
हम यहां से पता लगा लेते हैं कि ये भाई साहब कहाँ से है, है ना। और आप हर कंपनी का देख सकते हैं। मैं आपको कुछ कंपनीज के बारे में बात करवा देता हूँ। चलो बाय द वे आपको पता है ना यहाँ पे मास्टर डेटा कैसे देखते हैं, कंपनी इंफॉर्मेशन देखना। आई होप कि मैंने आपको उतना तो कैपेबल बनाया है कि आप लोग कंपनी के मास्टर डेटा देख सको। आप किसी भी कंपनी के बारे में यहाँ पे सर्च कर सकते हो, ठीक है। आज हम एक कंपनी के बारे में सर्च करेंगे, रिलायंस इंडस्ट्री। अब आप बोलोगे सर फाउंडेशन से देख रहे हैं आप, आरआईएल के बड़ा बहुत ही ज़्यादा प्रेम है आपको। प्रेम की बात नहीं है बेटा, प्रेम तुम लोगों को बहुत है रिलायंस से, इसलिए मुझे रिलायंस के बारे में बात करना पड़ता है। तो रिलायंस का डोमिसाइल देख लेते हैं कि रिलायंस कहाँ की है। तो कहते हैं रिलायंस का ऑफिस आरओसी मुंबई के अंडर आता है, यानी कि रिलायंस हमारे मुंबई महाराष्ट्र की रेसिडेंट है, ठीक है। देखिए रजिस्टर्ड एड्रेस देखेंगे, third floor, floor maker chamber, Nariman Point, Mumbai. Anyone from Mumbai, come on raise your hands. Anyone from Mumbai? मैं तो पुणे से हूं, मैं तुमको दिखा रहा था रेज हैंड कैसे करते हैं। <laughs> मुंबई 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 मेरी जान है क्या कोई इधर? ये जरा हट के जरा बच के, ये है मुंबई मेरी जान। बताओ एनीवन है कोई? सपना, ये एड्रेस आपको जाना पहचाना कुछ लग रहा है? सुना है इस एड्रेस के बारे में, नरीमन पॉइंट? वैसे someone who is not even from Maharashtra knows about Nariman Point. इतने वेब सीरीज और मूवीज में ये और शोज में और न्यूज में ये चीज देखी है कि सबको पता ही है। तो there there is a registered office of RIL, दिख रहा है देखो। इसके नीचे की भी चीजों के बारे में बात करेंगे लेकिन अलग चैप्टर में। <laughs> इस, इसके बारे में हम रजिस्ट्रेशन ऑफ चार्जेस में आपसे बात करेंगे, अभी नहीं, बट ये सारी चीज़ों पे मैं दोबारा आने वाला हूँ। मैं आज आपको बताने वाला था कि उनके रजिस्टर्ड ऑफिस से हमें बहुत सारी चीज़ें पता चल जाती हैं। सर कितने प्रकार की कंपनीज होते हैं? Sir based on control a company will be holding company, subsidiary company और एन एसोसिएट कंपनी। अगर आप ओनरशिप की बात करेंगे तो one person, private, public, small. Liability की बात करेंगे limited by share, limited by guarantee, unlimited. उसके अलावा भी section eight company, foreign company, निधि कंपनी, पीएफआई, डॉर्मेंट कंपनी। वैसे देखा जाए तो टाइप्स ऑफ कंपनीज तो बहुत है, ठीक है। उसमें से कुछ इंपॉर्टेंट हम लोग अभी पढ़ेंगे। चलिए सर, सबसे पहले companies limited by companies, types of companies based on liability देख लेते हैं।
ठीक है, राखी बांध दिया तो लिखने में दिक्कत हो रही है। चलो आज हम देखेंगे, और ये आपको पता ही है ऑलरेडी, मैं आपको चार्ट्स बनाने के दिखा रहा हूँ। चलो कौन से कौन से है, सबसे पहले आएगा, आ, मेरे स्टूडेंट्स बड़े स्मार्ट है यार, माँ कसम, कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स, उसके बाद कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी। हाँ जी, अरे भाई साहब मुझे ये कमेंट पढ़ के ऐसा क्यों लग रहा है कि यहाँ पे the one and only तास, the one and only Anshul sir आ गए, बिकॉज ये गाना तो अंशुल सर ही गा सकते हैं। Come on guys, make some noise. The one and only Taas is on in the chats live with us. स्वागत नहीं करोगे सर जी का? हाँ, come on make some noise. ये आया ना, दिल आ गया भाई। ओहो सर बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने का, आपने तो हमारी क्लास को चार चांद लगा दिए। शुरुआत मैम के आशीर्वाद से हुई थी, आ, क्लास के एंड आते आते आपका भी आशीर्वाद मिल गया। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका, thank you so much for joining in. अरे sir thank you so much, सीख रहे हैं सर आपसे, thank you so much, really means a lot sir. तो भाई लोग come on make some noise, Anshul sir is live in this chat. आपकी चैट अभी वो पढ़ रहे हैं, तो अपने अपने दिल से एक बार सर को शुक्रिया कर देना भाई लोग। And then there is unlimited company, unlimited, जितना प्यार हम अंशुल सर से करते हैं, आह नो <laughs> अभी तो एक ही चीज है सर, <laughs> Ekagrata dot co dot in, no भेदभाव, नथिंग नथिंग, जो है एक ही है, सब है साथ में है। यस चलिए तो गाइज आप, आप लोग भी, जैसा कि अभी आपने देखा कपल ऑफ स्टूडेंट से मैंने बात किया, रेज हैंड वाला फीचर आप लोगों ने भी देखा, अभी हम लोग कैसे प्लेटफॉर्म में पढ़ाई कर रहे थे, बात करते हैं, इंटरेक्ट करते हैं। बहुत जल्द ये क्लासेस एक्सक्लूसिवली प्लेटफॉर्म पे शिफ्ट हो जाएगी। आपके पास अभी भी वक्त है, मैं तो कहता हूँ दस दिन के अंदर सोच लो, इलेवेंथ डे का वेट मत करो। क्यों? बिकॉज इलेवेंथ डे का क्लास वरना आपका मिस हो जाएगा। इलेवेंथ से ये क्लास प्लेटफॉर्म पे शिफ्ट होने वाली है, उससे पहले Ekagrata dot co dot in पे विजिट करके हमारे प्रोडक्ट्स जरूर जाकर देखिए। चलिए अब आते हैं कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स में।
सर फाउंडेशन का नॉलेज याद करना, what is the maximum, maximum liability of a person और a member in case of a company limited by share? Come on बता देना भाई, मैक्सिमम लायबिलिटी। और नाक मत कटाना सर, देख रहे हैं, हाँ, वरना अभी तक सही आंसर देते अब नाक कटा दोगे जल्दी से। बहुत अच्छे sir, unpaid value of share, बहुत ही जोरदार। सर मैं इसके बारे में आपसे बात करना चाहता हूं। से फॉर एग्जांपल मेरे पास एक कंपनी है ए लिमिटेड, नहीं यार ए लिमिटेड सर थोड़ा मजाक मजाकिया नहीं लग रहा, वो मजा नहीं आ रही है ना। तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग कंपनी बनाते हैं आई स्पाइस, स्पाइस आ गया ना नाम में, आहा मजा आ गया, आई स्पाइस प्राइवेट लिमिटेड। ना इस कंपनी ने अपने शेयर्स इशू कर रखे थे, ठीक है। कितने शेयर्स इनके पास? इनके पास है 1000 शेयर्स ऑफ रुपीज 100 ईच, रुपीज 60 पेड अप। क्या आप मुझे कैलकुलेट करके बता सकते हैं कि इनका total issued paid up capital, मतलब actually total paid up capital आप बताइए, इशूड नहीं, पेड अप शेयर कैपिटल कितना है जरा बता देना। या अमाउंट क्या लिखी जाए? Should I write 1 lakh? Very good, I should be writing 60,000 only. Sir क्यों? आपने नोटिस किया ओनली 60 रुपीज वाज पेड अप। अभी तक इस कंपनी ने बचे हुए 40 रुपीज पर शेयर मंगाए नहीं है, जरूरत नहीं होगी, बड़ी कंपनी है जो भी है। Now if tomorrow something happens, okay, if tomorrow something happens and this iSpice Limited goes into liquidation, ठीक है, एंड से फॉर एग्जांपल हमारे क्लास में है हीबा, ओके, हीबा के पास से फॉर एग्जांपल 300 शेयर्स है। Now you take your calculators and you tell me what is the maximum amount for which Hiba will be liable in this case. फटाफट, what is the 50% offer कब तक वैलिड है बेटा? 10th के पहले पहले ले लो, वैसे 11th को ऑफर रहेगा, बट फिर आप अगर 11th तक सोचते रहोगे तो फिर क्लास मिस हो जाएगी 11th वाली, फिर आपको लाइव देखने नहीं मिलेगी, है ना। तो मैं तो रिकमेंड करता हूँ 10th तक ही निपटा लेना, 11th का दिन है, वैसे 11th का डेट है, ठीक है। लाइबल टू पे, कुछ बच्चों ने कहा सर 12,000, कैसे आया ये, इन लोग कहां से ला रहे हैं अमाउंट ये? सर बड़ा सिंपल है सर, बहुत ही सिंपल है। 300 shares multiplied by unpaid value of share which is 40 rupees per share.
and therefore rupees 12,000। अब अगर इस कंपनी का लॉस 5 करोड़ भी हो गया ना भाई, 5 करोड़, करोड़ क्या बोलते नहीं आता ना हम गरीब लोगों को, ऐसे करोड़, ऐसे करोड़, अरे 5 करोड़ हो सर, 50 करोड़ हो, 1,500 करोड़ का क्यों ना लॉस हो जाए, the maximum amount that anyone in this world can ask Hiba to pay is 12,000 rupees. ना एक पैसा कम ना एक पैसा ज्यादा। समझ में आएगा? देख लीजिए, ये है खासियत कंपनी लिमिटेड बाय शेयर होने की, ठीक है। फिर मैं थोड़ा सा यहां पर आप, आई होप आपको ये समझ गया हो, अगर नहीं समझा आप लिख के रख सकते हो, मैं इसको थोड़ी देर के लिए मिटा रहा हूं, ठीक है। रादर एक काम करता हूं, अरे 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 हम्म, रांझे की दिल से है दुआ। सर आप कितना टैलेंटेड कैसे बन गए बेटा, तुम लोग के साथ और सभी लोगों के साथ रह रह के ना हम भी बड़े टैलेंटेड हो गए। <laughs> चलो अब कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी की बात करते हैं। ये जो कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी है, अब इसके अंदर भी हम लोगों ने दो टाइप निकाल लिए। अरे यार सर ये आपका टैलेंट अच्छा नहीं लगा हमको, ठीक है बेटा मिटा रहा हूं, माफ कर देना। दो टाइप है, बोलिए sir, having share capital, not having share. Sir इसके बारे में थोड़ी चर्चा कर लेते हैं, हैविंग शेयर कैपिटल। तो what is the maximum liability of a member in case of company limited by guarantee having share capital. अब पहले गारंटी कंपनी के बारे में थोड़ा सा डिटेल में जान लीजिए। चलो आ जाओ मेरे साथ, कौन कंपनी बनाएगा? क्रिश वेलोरेंट, आप मेरे साथ कंपनी बनाओगे? ओके, और कौन है? और कौन है? मोनिका, आप मेरे साथ कंपनी बनाओगे क्या? हाँ, क्रिश, मोनिका, ये दो लोग मेरे को मिल चुके हैं। और, और, और मुस्कान, मुस्कान, मुस्कान गुप्ता के लिए एक बार जोरदार तालियां हो जाए, मुस्कान मैडम के लिए जोरदार तालियां। तो अब क्रिश, मोनिका और मुस्कान, अच्छा नितेश भी है, ठीक है। एक काम करता हूं मैं हट जाता हूं भाई, नितेश मेरी जगह तू ले ले भाई, तेरे लिए बात है क्या यार, दिल देख रहा है तू मेरा, हाँ दिल देख रहा है तू मेरा। तो क्रिश, मोनिका, मुस्कान और नितेश के साथ मिलकर, अरे स्वागत है मुन्ना, स्वागत है, हम लोग बना रहे हैं एक कंपनी। सर क्या करोगे कंपनी में? रियल इस्टेट ब्रोकिंग। क्या करेंगे?
रियल एस्टेट ब्रोकिंग। हम लोग क्या करेंगे ना, क्रिश, मोनिका, मुस्कान और नितेश, ये लोग अलग-अलग flat owners, business property owners से कनेक्ट करेंगे, अपनी वेबसाइट बनाएंगे, अपना ऑफिस सेट करेंगे और अलग-अलग क्लाइंट्स को उनके रिक्वायरमेंट के हिसाब से रियल एस्टेट्स दिखाएंगे for renting, for leasing, for purchasing, for any reason whatsoever. और बीच में हम लोग कमीशन रखेंगे। क्या बोलते हो, अच्छा है बिजनेस? सॉर्टेड? ओके सर, मुझे बताइए ये बिजनेस सेट करने कितने करोड़ का इनिशियल इन्वेस्टमेंट लगेगा? ये बिजनेस स्टार्ट करने इन चारों को कितने करोड़ का इनिशियल कैपिटल लगेगा? सर ये लोग अगर चाहे तो एक लाख भी बहुत बोल दिया मैंने, एक लाख भी मैंने बहुत बोल दिया, उसके अंदर ही अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। क्या है सर इनको? इनको सिर्फ फोन पे तो बात करनी है ओनर्स से, अवेलेबल है क्या, क्या रेंट है, ओके कब आ सकते देखने, और प्रोस्पेक्टिव बायर्स और रेंटर्स से, टेनेंट से बात करनी है, जाना है, प्रॉपर्टी दिखाना है, पसंद आ जाए तो कमीशन ले लेना है और घर आ जाना है। क्या इन्हें कोई रॉ मटेरियल परचेस करना है? नो। कोई मशीनरी परचेस करनी है? No. Is it mandatory for them to have a very big office initially? No. All they need is a telephone. Literally एक फोन के अलावा इनको कुछ नहीं चाहिए। एक डायरी, एक पेन ज्यादा से ज्यादा। अब तो फोन में ही आप कॉन्टैक्ट भी सेव कर लेते हो। तो कुछ बिजनेसेस ऐसे होते हैं जिसमें इनिशियल कैपिटल की बहुत ज्यादा जरूरत नहीं पड़ती और बहुत ही मिनिमम कैपिटल से भी आप अपना काम निपटा सकते हो। अब से फॉर एग्जाम्पल इन लोगों ने अपना एक कंपनी बनाया और क्योंकि इनको कैपिटल की जरूरत नहीं लग रही थी, इन्होंने बहुत ज्यादा इनिशियल कैपिटल नहीं लाया। इन्होंने क्या किया, इन्होंने पच्चीस हजार ईच कंट्रीब्यूट करके एक प्राइवेट कंपनी ओपन कर दी। ठीक है, एबीसी रियलिटी कर लेते हैं हम, ठीक है, ABC realtor private limited. Private limited company बनाने दो लोग लगते हैं, ये तो चार लोग हैं। इन्होंने एक प्राइवेट कंपनी बना दी और इन्होंने क्या किया, इन्होंने टोटल से फॉर एग्जांपल वन थाउजेंड शेयर्स रखे ऑफ रुपीज हंड्रेड ईच, ओके, और इन्होंने अभी उसमें से रुपीज एटी पेड अप।
मुझे बताएंगे कितना पैसा है इन लोग के पास, जल्दी बोलो। रुपीज एटी थाउजेंड अभी इन्होंने जमा किया है। फ्रैंकली स्पीकिंग इनको पैसे लग नहीं रहे थे, बस इन्होंने कर दिया जमा, ठीक है। But at the same time, but at the same time इन लोगों से डील करते वक्त, इन लोगों से डील करते वक्त लोगों के मन में शक ना निर्माण हो कि भैया कल को ये लोग भाग गए तो हमारा क्या होगा, क्योंकि इन्होंने कोई प्रॉपर्टी सपोज रेंट पे लेनी है, कुछ भी करना है, तो लोगों को ट्रस्ट लगता है, क्रेडिबिलिटी लगती है, और ये बात इनको पता थी। अब इन्होंने क्या किया, ये एक हजार शेयर्स इक्वली चार भाग में डिवाइड कर लिए, बराबर। तो आ, कितने होता है बेटा बताना, चार भाग में अगर करोगे तो टू हंड्रेड फिफ्टी शेयर्स ईच, अस्सी अस्सी रुपए इन्होंने ऑलरेडी दे के रखे हैं, ठीक है। देखो बीस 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 हजार होता है क्या, जल्दी देखो, बीस बीस हजार होता है कि नहीं, जल्दी देखो ना भाई, होता है ना। इन्होंने फिलहाल तक ये इन्होंने अमाउंट पे करके रखा हुआ है। अब एट द सेम टाइम इन लोगों ने क्या कर दिया, इन्होंने एक गारंटी दे दी, इन्होंने एक गारंटी दे दी that in the event of winding up of the company, ध्यान से सुनना, in the event of winding up of the company we guarantee to pay one lakh rupees each. मैंने हंड्रेड के लिख देता हूं ना, वो जगह फिर वो ऐसी हो रही है पूरी, हंड्रेड के। अब थोड़ा ध्यान देना बेटा, अब थोड़ा ध्यान देना, यहाँ बहुत सारी चीजें हमें समझनी है। अब आप लोग मुझे बताइए, से फॉर एग्जाम्पल किसी भी कारणवश अगर ये कंपनी कल को लिक्विडेट हो जाती, what is the maximum amount that can be claimed from each of them? Krish, Monika, Muskan और नितेश से मैक्सिमम कितना रुपया क्लेम किया जा सकता है? सर वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज नहीं, वन लाख बोलो, वन लाख फाइव थाउजेंड रुपीज। ये देखो वन ट्वेंटी वाले गए, मेरे को लगा ही था आप लोगों ने ऐसा लिखा। अब आप सुनो, अब आप सुनो sir, this is a guarantee company having having share capital. तो जहां तक लाइबिलिटी की बात आएगी, ठीक है, पहली उनकी लाइबिलिटी रहेगी अनपेड वैल्यू ऑफ शेयर।
पहली लायबिलिटी क्या रहेगी? Unpaid value of share. How much is the unpaid value of share? Sir इन लोगों के पास 250 शेयर्स है, हंड्रेड रुपीज ईच के, यानी पच्चीस पच्चीस हजार इनको देने थे, उसमें से एट्टी रुपीज ये पे कर चुके हैं, यानी कि बीस बीस हजार ये लोग पे कर चुके हैं। So unpaid value of share is five thousand rupees each. But at the same time sir it is a guarantee company, and company मैंने आपको पहले बोला लिक्विडेशन में चली गई है, and therefore amount of guarantee will also be claimed. Therefore guarantee amount hundred के सबने दे के रखा हुआ है। So in the event of liquidation, the maximum amount that can be claimed from each one of them is 105K, one lakh five thousand each. But this is maximum. अगर कंपनी का इतने का नुकसान हुआ है तो ही आप करना, अगर आपका सच में इतना पांच छह लाख का नुकसान हुआ है तो आप ये पैसा ले सकते हो, ठीक है। अगर कंपनी का लिक्विडेशन है और लिक्विडेशन में नुकसान कम है तो जरूरी नहीं कि आप ये तो ले सकते हो, जरूरी नहीं है कि आप पूरा ही अमाउंट इनसे रिकवर करो, गारंटी में से आप उतना भी ले सकते हो जितना देने की जरूरत पड़ रही है। लेकिन एक सवाल, एक चीज याद रखना, अगर इस कंपनी का करोड़ों का भी नुकसान क्यों ना हो जाए, हजारों लाखों करोड़ों का नुकसान क्यों ना हो जाए, the maximum amount that will be claimable from each one of them will be one lakh five thousand each. इससे ऊपर आप उनसे पैसा रिकवर नहीं कर सकते। देखो समझ में आया क्या पूरा? समझ में आया क्या? अगर हाँ तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपने इसको लिख के रखा हो। तो आप वही करने वाले हो क्या जो हम सोच रहे हैं? यस, मैं वही करने वाला हूं जो आप सोच रहे हो। सर आप ऐसे क्यों कर रहे हो? बट ऐसा करने के पीछे मेरा बहुत सिंपल कारण है कि मैं एक ही चार्ट बना रहा हूं और, और वही चार्ट में मैं सब कुछ लिख रहा हूँ, तो आप लोग इसको मजा आता है। हाँ बस ये बहुत बेटा यही कुछ वर्ड्स है जो मैं चाहता हूँ लेकिन सोच नहीं पाता हूँ, बोल नहीं पाता, बट आप लोग इतने अमेजिंग हो ना कि आप मेरे मुंह से वो वर्ड्स छीन लेते हो और यू आर लाइक कि सर हमें सब समझ रहा है कि आप ऐसा क्यों कर रहे हो, है ना। वेरी गुड। बट सर आइए एक और बात कर लेते हैं। इसी में सर एक और टाइप की कंपनी हो सकती है, again guarantee company not having share capital. अब इसमें भी लोग रहेंगे, है ना, इसमें भी लोग रहेंगे, यहां पर भी सेम होगा, बट यहां पर बस एक प्रॉब्लम, एक चीज अलग होगी सर, वो क्या है, यहां पर शेयर कैपिटल नहीं होगा। तो ये जो हमने unpaid value of share plus amount of guarantee लिखा है ना, अनपेड वैल्यू ऑफ शेयर होगा ही नहीं। क्यों? क्योंकि शेयर कैपिटल है ही नहीं, तो only amount of guarantee will be claimable. ठीक है, यहां पर amount of guarantee will be, amount of, क्योंकि यहां पे शेयर कैपिटल है नहीं तो अनपेड वैल्यू ऑफ शेयर है नहीं। ठीक है, तो हैविंग शेयर कैपिटल में unpaid value of share plus amount of capital. एक काम, एक मिनट, वो एक सेकंड, एक सेकंड, अभी मेरे को चार्ट्स थोड़े अच्छे बनाने हैं, उसका रीज़न भी है। रीज़न बड़ा सिंपल है कि मुझे आपकी जो अभी मतलब बुक्स है उसमें मुझे चार्ट बुक भी ऐड करनी है, तो वो भी यहाँ पे हो जाएगा। तो यहाँ पर आप लिखेंगे unpaid value of share plus plus amount of guarantee. ठीक है, अब अगर आपके पास है ही नहीं अमाउंट, आ, आ, शेयर कैपिटल तो डायरेक्ट अमाउंट ऑफ गारंटी। अब गारंटी के बारे में एक चीज ध्यान रख लेना, छोटी सी चीज बता रहा हूं, ध्यान रखना गारंटी के बारे में। गारंटी आप जब चाहे तब मुंह उठा के नहीं मांग सकते। अनपेड वैल्यू ऑफ शेयर आप कभी भी मांग सकते हो, even at the time of liquidation of a company and even during the continuation of the business of the company. समझो आपको कोई नया प्रोजेक्ट मिल गया, कोई मशीनरी लेनी है, कोई नया काम करना है, आप उनसे पैसे मांग सकते हो, ठीक है। बट लेकिन किंतु परंतु बंधु, Guarantee amount can only and only be claimed at the time of winding up and liquidation of the company. जब तक कंपनी डूबेगी नहीं, लिक्विडेशन में नहीं जाएगी, वाइंडिंग अप में नहीं जाएगी, आप गारंटी अमाउंट नहीं मांग सकते। Do you guys understand? Yes. चलो, and sir what if the company is unlimited? बेटा अनलिमिटेड कंपनी के केस में भी दो टाइप की कंपनीज हो सकते हैं, having share capital, not having share capital. ठीक है, अब ध्यान से देखना, having share capital, not having share capital. भैया कंपनी है अनलिमिटेड, अगर इनके पास शेयर कैपिटल है भी तो आप उनसे लेंगे unpaid value of share plus unlimited, और अगर शेयर कैपिटल नहीं है तो डायरेक्टली अनलिमिटेड। लेकिन आप लोग जानते हैं anything plus unlimited is unlimited. तो अब आप देखेंगे इन दोनों केस में the maximum liability of the member will be unlimited. Again keep in keep it in mind, this unpaid unlimited liability, unlimited liability can only be claimed at the time of liquidation of a company. During the continuation of the business of the company, only unpaid value of share, if any, can be claimed. अगर आपके पास है नहीं शेयर कैपिटल तो आप बीच में कोई पैसा नहीं ले सकते। अब यहां पर अनलिमिटेड कंपनी इन दो लिमिटेड कंपनी से अलग हो जाती है। क्यों? Now whatever is the liability of the company, वो एक रुपया हो, सौ रुपया हो, एक लाख हो, पचास लाख हो, एक करोड़ हो, दस करोड़ हो, सौ करोड़ हो, पांच सौ करोड़ हो, हजार करोड़ हो, unlimited, whatever is the liability of the company will be the liability of its members. यानी in the event of winding up of the company, unlimited amount can be claimed from the members. There is no limit on any kind of liability in this case, in this type of company. Yes, 100%. समझ में आ रहा है? पक्का? तो हमने यहां पर चीजें देखिए, फटाफट पढ़ लेते हैं। Company limited by share means company having the liability of its members limited by the memorandum to the amount if any unpaid on the shares respectively held by them. जैसे टाटा, ठीक है, shareholder who has paid rupees 75 on a share of a face value of 100 rupees can be called upon to pay the balance rupees 25 only.
और जूम करता हूं। Next, company limited by guarantee means company having liability of its members limited by the memorandum to such amount as the members respectively undertake to contribute to the assets of the company in the event of its being wound up. Clubs, trade associations and societies, uh, for promoting different objects are example of companies limited by guarantee. For example, PGA का ये देखा European tour. Then there is unlimited companies, American Express. Section 2 clause 92 means a company not having any limit on the liability of its members. Thus, the maximum liability of the members of such a company could extend to the entire personal property to meet the debts and obligations of the company. यानी सर आप देखेंगे तो मेंबर्स हर जगह पे सेफ होते हैं except in case of unlimited company. तो सोच समझ के अपने क्लाइंट्स को आप बताइए, है ना। चलिए, तो आज के लिए था बस इतना ही गाय भाइयों बहनों, guys and girls, how was the class? Come on make some noise. मजा आया कि नहीं भाई लोग? मजा आया कि नहीं आया? ये नोट्स आप लोग परचेस कर सकेंगे, कुछ ही दिनों में ये नोट्स वेबसाइट पे अवेलेबल हो जाएंगे। अगर आप नहीं परचेस करना चाहते, मॉड्यूल से पढ़ना चाहते हैं, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। मैं जो भी करता हूं आपकी मदद और आपकी सहूलियत के लिए करता हूं और कुछ नहीं। और it's totally up to you. इसके अलावा दो खतरनाक सरप्राइजेस मेरे पास है, एक मैंने बताया आपको मैं क्वेश्चन बैंक और एक है एमसीक्यू बुकलेट, वो भी बहुत जल्द वेबसाइट पे दिखने लगेगी, ताकि हम जल्दी से जल्दी पढ़े और उसकी प्रैक्टिस करना स्टार्ट करें। आज ही से प्रैक्टिस करना स्टार्ट करें, आज से पढ़ना रिवीजन करना स्टार्ट करें। There is no tomorrow, whatever you have to do, do it today, do it right here right now. ठीक है, तो आज के लिए कहेंगे बस इतना ही। और बोलते हैं ना अंशुल सर, पढ़ते रहो, सीखते रहो, आगे बढ़ते रहो, क्योंकि पढ़ना बंद तो सीखना बंद, और सीखना बंद तो आगे बढ़ना बंद। और एक और चीज सर बोलते हैं ना, हाथ नहीं छोड़ेंगे और साथ नहीं छोड़ेंगे। आई थिंक अभी going back couple of days आप लोग को समझ में आ गया होगा कि हम इसको सिर्फ कहते नहीं, हम we mean it. At any kind of personal cost, no matter what, we are and we will always be there for you guys. Thank you so much for joining in this class. God bless you all, lots of love. एक बार आग लगा दो यार, आग चैट में जोशी आया और जोशी गया। एक बात याद रखना, जोशी आया और जोशी गया, और अगर चैट में आग नहीं लगाई तो ये जोशी के आने का मतलब क्या हुआ? Come on, make some noise guys. Thank you so much for joining in this class. It was wonderful to have you all in this class यार, amazing, amazing. And I would like to thank each and every person personally जो लाइव क्लास में मेरे साथ बैठे हैं। कैसा रहा आज का क्लास, कौन बताएगा? आज तो मैं किससे बात करूं, किससे बात करूं? आ, मुस्कान, श्रवणी, आप लोग हैंड रेज करिए, थोड़ा बात तो करें, बड़ा मजा आ रहा है। आर्यन से तो मैंने बात किया, राजीव से भी बात कर लिया है ना, जबरदस्त रहा, मजा आया। अच्छा वो क्लास वास में इसमें होंगे, अच्छा अच्छा।
हाँ जी, मंताशा कहाँ चलेगी, उससे तो बात करना था आज, है ना मंताशा? ये हुई ना बात, ये आग लग रही है भाई, ये आग लग रही है चैट्स में, और, अ, यूट्यूब पे अलग लेवल आग लग रही है। चलो बहुत अच्छे। आर्यन कुमार से शायद मेरी बात नहीं हुई थी, आर्यन कुमार से शायद बात नहीं हुई थी, वो कर लेता हूँ। हाँ बेटा आपका पेंडिंग है, बस आप ही को मैंने फ़ोन लगा दिया है। Hello hello Aryan,
Good morning sir, good afternoon sir.
good morning bro, good afternoon भाई, अपने क्या है? <laughs> कैसे हो, कैसा था आज का क्लास,
कैसे हैं सर?
मजा आ रहा है? क्या बात है। कहाँ से हो आर्यन आप,
क्या सर?
कहाँ, कहाँ से हो? मैं बोला, कहाँ से हो आप, which part of the country you from?
Sir Ranchi Jharkhand.
Ranchi से हो? अरे गजब यार, गजब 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 भाई, मज़ा आ गया यार। आप thank you so much for joining and having faith in me and my classes, really means a lot to me. जम के पढ़ना है आर्यन भाई अपने को स्टार्टिंग से डे वन से। अभी, अभी 60 पार तो सभी ने जाना है, we want A I R in this time,
Cool sir, cool sir.
है ना? यस, चलो ठीक है, फिर मिलते हैं आर्यन भाई। एंड, uh, नेटवर्क शायद ऊपर नीचे है इसलिए थोड़ा आवाज़ कट रहा है, बट नेक्स्ट टाइम हम लोग फिर से एक बार ट्राई कर लेंगे।
Okay sir, bye sir.
Okay, thank you, bye, God bless you, all the best. वाह, ओढ़ेंगे यार, बिल्कुल बिल्कुल। यस मंताशा, आई वांटेड, आपने हाथ रेस किया था, आप, फिर आपने हटा दिया, तो अभी मैं आपको कॉल पे नहीं ले सकता, आप हाथ रेस करेंगे तो ही मैं ले पाऊंगा। मस्त session, thank you so much. अरे अभी तो स्टार्ट हुआ है भाई कहानी, अभी देखो इंटरमीडिएट एक नेक्स्ट लेवल पे लेके जाता है। अभी आपको सब बेसिक लगेगा फर्स्ट टू यूनिट्स, एक बार ये दो चैप्टर हो जाए उसके बाद धीरे धीरे advance nature of this law you will understand. Thank you so much, thank you so much everyone. चलिए bye everyone, good day, take care. एक बार मैं फिर से सॉरी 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 लास्ट लास्ट, इसके बाद मैं परेशान नहीं करूंगा, बस ekagrata dot co dot in दिखाना चाहता हूं आपको। अगर आप लोग के पास मतलब क्लास हो गया, I am not going to teach anything, but Ekagrata dot co dot in पे आप जा सकते हैं। हमारे पास आईओएस ऐप है, गूगल ऐप है, और आप यहाँ पर डाउनलोड ऐप पे जब क्लिक करोगे, लैपटॉप पे भी आप क्लिक करके ना आप लॉगिन करके देख सकते हो। लेकिन याद रखना ये जो यहाँ पे कोड लिखा है ना जी ए सी ओ डी एक्स, इसको कॉपी करना और उसके बाद ये वेब वाले पॉइंट पे क्लिक करना। यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर देखो, आप ऐसे करके आप जा सकते हो, ठीक है। अभी आ, मेरा वो <laughs> यूजर आईडी दूसरा है, आप समझ सकते हो, लेकिन आपको मैं इनकॉग्निटो में करके दिखाता हूँ। तो आप कैसे लॉगिन करके वेब पे देख सकते हो, बिकॉज बहुत सारे बच्चे वेब पे देख रहे हैं। तो आप जब इस पे क्लिक करोगे ना, आपको लॉगिन पे जाएगा, वहाँ ऑर्गेनाइजेशन कोड पूछेगा जो कि हमने अभी अभी कॉपी किया था। पेस्ट करो, अपना मोबाइल नंबर डालो, ओटीपी डालो, नाम वाम दो और लॉगिन कर लो।
उसके बाद आपको क्लास परचेज करने का भी ऑप्शन आएगा, आप डेमो क्लासेस भी देख पाएंगे और आपको हमारे सारे क्लासेस और प्रोडक्ट मिलेंगे। एकाग्रता ऐप पे आप कोर्सेज में जाएंगे, कोर्सेज के अंदर बहुत सारे कोर्सेज आपको दिख रहे हैं। ये वाला कोर्स है जो अभी हमारा चल रहा है और आपके पास बहुत सारे ऑप्शन है। आप यहाँ पर थोड़ा स्क्रॉल करिए, नीचे आपको ऑल कोर्सेज दिखेंगे, दिख रहा है ऑल कोर्सेज। इसमें सी ऑल पे क्लिक करना, आपको यहाँ पे सारे कोर्सेज दिख जाएंगे, फाउंडेशन के भी, इंटर के भी, ग्रुप वन के भी, ग्रुप टू के भी, बोथ ग्रुप के भी। हर जगह लॉ में दो एजुकेटर्स हैं, इसीलिए आपको अलग अलग कॉम्बो मिल रहा है। परचेस करते वक्त आप प्लीज सही से क्लास लीजिए। अगर अभिषेक सर का आपको कॉम्बो लेना है तो आप अभिषेक सर का भी क्लास यहाँ पे अवेलेबल है। अगर आपको मेरा कॉम्बो लेना है वहां पे अवेलेबल है। तो आप फोटोज और नाम देखकर फिर आप परचेस करिए। We will recommend you to go for both group combo, मजा आ जाएगा। ये वाला बोथ ग्रुप कॉम्बो है एंड इसमें आपको सभी एजुकेटर्स मिलेंगे और यहाँ पर मैं लॉ कराऊंगा, अभिषेक सर आपको ऑडिट कराएंगे और अलग अलग कॉम्बोज यहाँ पे अवेलेबल है, आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। कॉम्बो को क्लिक करके उसके बारे में इंफॉर्मेशन लेना और परचेस कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, और आप भी फिर हमारे साथ क्लास में जुड़ सकते हैं। Thank you so much, God bless you all, lots of love. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, बाय बाय। यस, मिलेगा मिलेगा आर्यन, अभी वो अपलोड करने वाला हूँ मैं, आपको इसमें दिख जाएगा, है ना। Okay, bye everyone, take care. Mantasha कल हम लोग कॉल कर लेते हैं ना, आपका ब्रेक टाइम खत्म हो जाएगा फिर। Bye bye, take care, bye everyone, thank you.